युहन्ना रचित सूसमाचार अध्याए ए आदी में वचन था और वचन परमेश्वर के साथ था यही आदी में परमेश्वर के साथ था सब कुछ उसी के द्वारा उत्पन हुआ और जो कुछ उत्पन हुआ है उसमें से कोई भी वस्तु उसके बिना उत्पन ना हुई उसमें जीवन था और वो जीवन मनुष्यों की जोती थी और जोती अंधकार में चमकती है और अंधकार ने उसे ग्रहन ना किया एक मनुष्य परमेश्वर की ओर से आ उपस्थित हुआ जिसका नाम युहन्ना था वो गवाही देने आया कि जोती की गवाही दे कि सब उसके द्वारा विश्वास लाएं वो आप तो वो जोती ना था परन्तु उस जोती की गवाही देने के लिए आया था सच्ची जोती जो हर एक मनुष्य को प्रकाशित करती है जगत में आने वाली थी वो जगत में था और जगत उसके द्वारा उत्पन हुआ और जगत ने उसे नहीं बह जाना वो अपने घर आया और उसके अपनों ने उसे ग्रहन नहीं किया परन्तु जित्रों ने उसे ग्रहन किया उसने उन्हें परमेश्वर की संतान होने का अधिकार दिया अर्थार्थ उन्हें जो उसके नाम पर विश्वास रखते हैं वे ना तो लोहू से ना शरीर की इच्छा से ना मनुष्य की इच्छा से परंतु परमेश्वर से उत्पन हुए हैं और वचन देहे धारी हुआ और अनुग्रहे और सच्चाई से परिपूर्ण होकर हमारे बीच में टेरा किया और हमने उसकी ऐसी महिमा देखी जैसी पिता के इकलावते की महिमा युहन्ना ने उसके विशय में गवाही दी और पुकार कर कहा ये वही है जिसका मैंने वर्णन किया कि जो मेरे बाद आ रहा है मुझसे बढ़कर है क्योंकि वो मुझसे पहले था क्योंकि उसकी परिपूर्टा से हम सबने प्राप्त किया अर्थात अनुग्रह पर अनुग्रह इसलिए कि विवस्था तो मुझसा के द्वारा दी गई परन्तु अनुग्रह और सच्चाई येश्व मसी के द्वारा पहुची पर मेश्वर को किसी ने कभी नहीं देखा एक लौता पुत्र जो पिता की गौद में है उसी ने उसे प्रगट किया युहन्ना की गवाही ये है कि जब यहूदियों ने यरुशलेम से याजकों और लेवियों को उससे ये पूछनी के लिए भीजा कि तू कौन है तो उसने ये मान लिया और इंकार नहीं किया परन्तु मान लिया कि मैं मसी नहीं हूँ तब उन्होंने उससे पूछा तो फिर तू कौन है? क्या तू एलिया है? उसने कहा, मैं नहीं हूँ. तो क्या तू वो भविश्य द्वक्ता है? उसने उत्तर दिया कि, नहीं. तब उन्होंने उससे पूछा, फिर तू है कौन? ताकि हम अपने भेजने वानों को उत्तर दें. अपने विश्य में क्या कहता ह उसने कहा जैसा यशाया भविश्य द्वक्ता ने कहा है मैं जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द हूँ कि तुम प्रभू का मार्ग सीधा करो ये फरीसियों की ओर से भेजे गए थे उन्होंने उससे ये प्रश्ण पूछा कि यदि तु ना मसी है और ना एलिया और ना वो भविश्य दता है तो फिर बप्तिस्मा क्यों देता है युहन्ना ने उनको उत्तर दिया कि मैं तो जल्द से बप्तिस्मा देता हूँ परन्तु तुमारे बीच में एक विक्ति खड़ा है जिसे तुम नहीं जानते पैतनिया में हुई जहां युहन्ना प्तिस्मा देता था दूसरे दिन उसने येश्यू को अपनी ओर आते देख कर कहा देखो ये परमेश्वर का मेमना है जो जगत का पाप उठा ले जाता है ये वही है जिसके विशय मैंने कहा था कि एक पुरुष मेरे पीछे आता है जो मुझसे श्रेष्ट है क्योंकि वो मुझसे पहले था और मैं तो उसे पहचानता न था परमतु इसलिए मैं जल से बब्तिस्मा देता हुआ आया कि वो इस्राइल पर प्रकट हो जाए और युहन्ना ने ये गवाही दे कि मैंने आत्मा को कबूतर की नाई आकास से उतरते देखा है और वो उस पर ठहर गया और मैं तो उसे पहचानता नहीं था परमतु जिसने मुझे जल से बब्तिस्मा देने को भेजा उसी ने मुझसे कहा कि जिस पर तू आत्मा को उतरते देखे वही पवित्र आत्मा से बब्तिस्मा देने वाला है और मैंने देखा और गवाही दी है कि यही परमेश्वर का पुत्र है दूसरे दिन फिर युहन्ना और उसके चेलों में से दोजन खड़े हुए थे और उसने येश्व पर जो जा रहा था दिर्ष्टी करके कहा देखो ये परमेश्वर का मेंदा है तब वे दोनों चेले उसकी ये सुनकर येश्व के पीछे हो लिए येश्व ने फिर कर और उनको पीछे आते देखकर उनसे कहा तुम किसकी खोज में हो उन्होंने उससे कहा उसने उनसे कहा चलो तो देख लोगे तब उन्होंने आकर उसके रहने का स्थान देखा और उस दिन उसी के साथ रहे और ये दस्वे घंटे के लगभग था उन दोनों मेंसे जो युहणना की बात सुनकर येशु के पीछे हो लिये थे एक तो शमान पत्रस का भाई अंध्रियास था उसने पहले अपने सगे भाई शमान से मिलकर उससे कहा के हमको हमको खरीस्त मसी मिल गया वो उसे येशु के पास लाया यिश्यू ने उस पर द्रिष्टी करके कहा के तू युहन्ना का पुत्र शमौन है तू कैफा अर्थात पत्रस कहलाएगा दूसरे दिन यिश्यू ने गलील को जाना चाहा और फिलिपुस से मिलकर कहा मेरे पीछे हो ले फिलिपुस तो अंद्रियास और पत्रस के नगर बैच सैदा का निवासी था फिलिपुस ने नतनेल से मिलकर उससे कहा के जिसका वर्णन मूसा ने व्यवस्था में और भविश्य द्वक्ताओं ने किया है वो हमको मिल गया है वो यूसुफ का पुत्र येश्यू नासरी है नतनेल ने उससे कहा क्या कोई अच्छी वस्तु भी नासरत से निकल सकती है फिलिपुस ने उससे कहा चल कर देख ले येश्यू ने नतनेल को अपनी ओर आते देखकर उसके विशह में कहा ये सचमुच इसराइली है इसमें कपट नहीं नतनेल ने उससे कहा तु मुझे कहा से जानता है येशु ने उसको उत्तर दिया उससे पहले कि फिलिप्पुस ने तुझे बुलाया जब तु अंजीर के पेड के तले था तब मैंने तुझे देखा था नतनेल ने उसको उत्तर दिया कि ए रब्बी तु परमेश्वर का पुत्र है तु इस्राइल का महाराजा है येशु ने उसको उत्तर दिया मैंने जो तुझे से कहा कि मैंने तुझे अंजीर के पेड के तले देखा तु इसलिए विश्वास करता है तु इससे बड़े बड़ काम देखेगा फिर उससे कहा मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि तुम स्वर्ग को खुला हुआ और परमेश्वर के स्वर्ग दूतों को ऊपर जाते और मनुष्य के पुत्र के ऊपर उतरते देखोगे अध्याय दो फिर तीसरे दिन गलील के काना में किसी का ब्याह था और यिशू की माता भी वहा थी यिशू और उसके चेले भी उसी ब्याह में नेवते गए थे जब डाखरस घट गया तो यिशू की माता ने उससे कहा के उनकी पास दाखरस नहीं रहा येशु ने उससे कहा हे महिला मुझे तुझ से क्या काम अभी मेरा समय नहीं आया उसकी माता ने सेवकों से कहा जो कुछ वे तुम से कहे वही करना वहां यहूदियों के शुद्ध करने की रीती के अनुसार पत्थर के छै मटके धरे थिया जिनमें दो दो तीन तीन मन समाता था येशु ने उनसे कहा मटकों में पानी भर दो सो उन्होंने मुहा मुँ भर दिया तब उसने उनसे कहा अब निकाल कर भोज के प्रधान के पास ले जाओ वे ले गए जब भोज के प्रधान ने वो पानी चखा, जो दाखरस बन गया था, और नहीं जानता था कि वो कहां से आया है, परन्तु जिन सेवकों ने पानी निकाला था, वो जानते थे, तो भोज के प्रधान ने तूले को बुला कर उससे कहा, हर एक मनुष्य पहले अच्छा दाखरस देता है, और जब लोग पी कर छक जाते हैं, तब मध्यम देता है, परन्तु तूने अच्छा दाखरस अब तक रख छोड़ा है, येश्यू ने गलील के काना में अपना ये पहला चिन दिखा कर, अपनी महिमा प्रकट की, और उसके च चेले कफर नहूं को गए, और वहां कुछ दिन रहे, येहूदियों का फसा का पर्ब निकट था, और येश्यू यरुशलीम को गया, और उसने मंदिर में पैल और फेग और कबोतर के बेचने वालों और सर्राफों को बैठे हुए पाथ, और रस्यों का गुड़ा बना कर, सब फेडों और बैलों को मंदिर से निकाला करते हैं, और सर्राफों के पैसे पिता थे, और पीडों को खुलट थे, और कबोतर बेचने वालों से कहा, इन्हें यहां से ले जाओ, मेरे पीता के भवन को बेवार का घर मत बनाओ, तक उसकी चेलों को समर्णा आया कि लिखा ह तेरे घर की धुन मुझे खा जाएगी, इस पर यहुदियों ने उससे कहा, तू जो यह करता है, तो हमें कौन सा चिन दिखाता है, येशु ने उनको उत्तर दिया कि इस मंदिर को धा दो, और मैं उसे तीन दिन में खड़ा कर दूँगा, यहुदियों ने कहा, इस मंदिर क बनाने में 46 वर्ष लगे हैं, और क्या तू उसे तीन दिन में खड़ा कर देगा, परंतु उसने अपने देह के मंदिर के विशे में कहा था, सो जब वो मुर्दों में से जी उठा, तो उसके चेलों को स्मरण आया, कि उसने ये कहा था, और उन्होंने पवित्र शास्त्र औ और उस वचन की जो ये शुके कहा था, प्रतीती की, जब वो यरुशले में फसह के समय पर्व में था, तो बहुतों ने उन चिन्नू को जो वो दिखाता था, देखकर उसके नाम पर विश्वास किया, परंतु ये शुने अपने आप को उनके भरोसे पर नहीं छोड़ा, क् क्योंकि वो सब को जानता था, उसे प्रियोजन ना था कि मनुष्य के विश्य में कोई गवाही दे, क्योंकि वो आप ही जानता था कि मनुष्य के मन में क्या है, अध्याए टीन फरीसियों में से निकूदे मुस नाम एक मनुष्य था, जो येहूदियों का सरदार था, उसने रात को येशु के पास आकर उससे कहा, हे रभी, हम जानते हैं कि तु परमेश्वर की ओर से गुरु होकर आया है, क्योंकि कोई इन चिन्हों को जो तू दिखाता है, यदि परमेश्वर उसके साथ ना हो, तो नहीं दिखा सकता, येशु ने उसको उत्तर दिया, मैं तुससे सच-सच कहता हूँ, यदि कोई नए सिरे से ना जन्मे, तो परमेश्वर का राज्जे देख नहीं सकता, निकूदे मुझने उससे कहा, मनुष्य जब बुढ़ा हो गया, तो क्यों कर जन्म ले सकता है, क्या वो अपनी माता के घर में दूसरी भार प्रवेश्व करके जन्म ले सकता है, यिश्व ने उत्तर दिया के, मैं तुझ से सच सच कहता हूँ, जब तक कोई मनुष्य जल और आत्मा से नजन्मे, तो वो परमेश्वर के राज्ज में प्रवेश नहीं कर सकता, क्योंकि जो शरीर से जन्मा है, वो शरीर है, और जो आत्मा से जन्मा है, वो आत्मा है, अचंभा नकर, कि मैंने तुझ से कहा, कि तुम्हें नए सिरे से जन्म लेना अवश्य है, हवा जिधर चाहती है, उधर चलती है, और तू उसका शब्द सुनता है, परन तू नहीं ज कि वो कहां से आती और किधर को जाती है जो कोई आत्मा से जन्मा है वो ऐसा ही है निकूदेम उसने उसको उत्तर दिया कि ये बाते क्यों कर हो सकती है ये सुनकर यिश्यू ने उससे कहा तू इसराइलियों का गुरु होकर भी क्या इन बातों को नहीं समझता मैं तुझसे सच सच कहता हूँ कि हम जो जानते हैं वो कहते हैं और जिसे हमने देखा है उसकी गवाही देते हैं और तुम हमारी गवाही ग्रहन नहीं करते जब मैंने तुम से प्रिथवी की बाते कहीं और तुम प्रतीती नहीं करते तो यदि मैं तुम से स्वर्ग की बाते कहूँ तो फिर कैसे प्रतीती करोगे और कोई स्वर्ग पर नहीं चड़ा केवल वही जो स्वर्ग से उतरा अर्थात मनुष्य का पुत्र जो स्वर्ग में है और जिस रीती से मूसा ने जंगल में सांप को उँचे पर चड़ाया उसी रीती से अवश्य है कि मनुष्य का पुत्र भी उँचे पर चड़ाया जाए ताकि जो कोई विश्वास करे उसमें अनन्त जीवन पाए क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपना एक लोता पुत्र दे दिया जो कोई उस पर विश्वास करे वो नाश न हो परन्तु अनन्त जीवन पाए परमेश्वर ने अपने पुत्र को जगत में इसलिए नहीं भेजा कि जगत पर दंड की आग्या दे परन्तु इसलिए कि जगत उसके द्वारा उद्धार पाए जो उस पर विश्वास करता है उस पर दंड की आग्या नहीं होती परन्तु जो उस पर विश्वास नहीं करता वो दोशी ठहर चुका इसलिए कि उसने परमेश्वर के एक लौते पुत्र के नाम पर विश्वास नहीं किया और दंड की आग्या का कारण ये है कि जोती जगत में आई है और मनुश्यों ने अंधकार को जोती से अधिक प्रिय जाना क्योंकि उनके काम बुरे थे क्योंकि जो कोई बुराई करता है वो जोती से बैर रखता है और जोती के निकट नहीं आता ऐसा नहो कि उसके कामों पर दोश लगाया जाए परन्तु जो सच्चाई पर चलता है वो जोती के निकट आता है कि उसके काम प्रकट हों कि वे परमेश्वर की ओर से किये गए हैं इसके बाद यिश्यू और उसके चेले यहुदिया देश में आए और वो वहाँ उनके साथ रहकर बब्तिस्मा देने लगा और युहना भी शालेम के निकट एनोन में बब्तिस्मा देता था क्योंकि वहाँ बहुत जल था और लोग आकर बब्तिस्मा लेते थे क्योंकि युहना उस समय तक जेल खाने में नहीं डाला गया था वहां योहन्ना के चेलों का किसी यहूदी के साथ शुद्धी के विशय में वाविवात हुआ और उन्होंने योहन्ना के पास आकर उससे कहा ए रब्बी जो व्यक्ति यर्दन के पार तेरे साथ था और जिसकी तुने गवाही दी है देख वो बब्तिस्मा देता है और सब उसके पास आते हैं योहन्ना ने उत्तर दिया जब तक मनिश्य को स्वर्ग से नद दिया जाए तब तक वो कुछ नहीं पा सकता तुम तो आप ही मेरे गवाह हो कि मैंने कहा मैं मसी नहीं परन्तु उसकी आगे भेजा गया हूँ जिसकी दुलन है वही दूला है परन्तु दूले का मित्र जो खड़ा हुआ उसकी सुनता है दूले के शब्द से बहुत हर्षित होता है अब मेरा ये हर्ष पूरा हुआ है अवश्य है कि वो बड़े और मैं घटूं जो उपर से आता है वो सर्वोत्तम है जो पृत्वी से आता है वो पृत्वी का है और पृत्वी की ही बाते कहता है जो स्वर्ध से आता है वो सब के उपर है जो कुछ उसने देखा और सुना है वो उसी की गवाही देता है और कोई उसकी गवाही ग्रहंड नहीं करता जिसने उसकी गवाही ग्रहंड कर ली उसने इस बात पर ज्छाब दे दी है कि परमेश्वर सच्चा है क्योंकि जिसे परमेश्वर ने भेजा है वो परमेश्वर की बाते कहता है क्योंकि वो आत्मा नाप नाप कर नहीं देता पिता पुत्र से प्रेम लगता है और उसने सब बस वे उसके हाथ में दे दी हैं। जो पुत्र पर विश्वास करता है, अनंत जीवन उसका है। परंतु जो पुत्र की नहीं मानता, वो जीवन को नहीं देखेगा। परंतु परवेश्वर का क्रोध उस पर रहता है। अध्याए चार फिर जब प्रभू को मालूम हुआ कि फरीसियों ने सुना है कि येश्व युहन्ना से अधिक चेले बनाता और उन्हें बब्तिस्मा देता है। यद्पी येश्व आप नहीं बरन उसके चेले बब्तिस्मा देते थे। तब वो यहुदिया को छोड़ कर फिर गलील को चला गया और उसको सामरिया से होकर जाना आवश्य था। सो वो सुखार नाम सामरिया के एक नगर तक आया जो उस भूमी के पास है जिसे याकूब ने अपने पुत्र यूसुफ को दिया था। और याकूब का कुवा भी वही था। सो येशु मार्ग का ठका हुआ उस कुवे पर यूही बैठ गया। ये बात छटे घंटे के लगभग हुई। इतने में एक सामरिय स्त्री जल भरने आई। येशु ने उससे कहा, मुझे पानी पिला। क्योंकि उसके चेले तो नगर में भोजन मोल लेने को गए थे। उस सामरिय स्त्री ने उससे कहा, तु यहूदी होकर मुझ सामरिय स्त्री से पानी क्यों मांगता है। क्योंकि यहूदी सामरियों के साथ किसी प्रकार का वहवार नहीं रखते थे। येशु ने उत्तर दिया, यदि तू परमेश्वर के वरदान को जानती और ये भी जानती कि वो कौन है जो तुझसे कहता है मुझे पानी पिला। तो तू उससे मांगती और वो तुझे जीवन का जल देता। स्त्री ने उससे कहा, हे प्रभू, तेरे पास जल भरने को तो कुछ है भी नहीं और कुवा गहरा है, तो फिर वो जीवन का जल तेरे पास कहा से आया। क्या तू हमारे पिता याकूब से बड़ा है, जिसने हमें कुवा दिया और आप ही अपने संतान और अपने टूरों समित उसमें से पिया। यिश्यू ने उसको उत्तर दिया के, जो कोई ये जल पियेगा, वो फिर पियासा होगा। परंतु जो कोई उस जल में से पियेगा, जो मैं उसे दूँगा, वो फिर अनंत काल तक पियासा न होगा। वरन, जो जल मैं उसे दूँगा, वो उसमें एक सोता बन जाएगा, जो अनंत जीवन के लिए उमरता रहेगा। स्त्री ने उससे कहा, हे प्रभू, वो जल मुझे दे, ताकि मैं पियासी ना हूँ, और ना जल भरने को इतनी दूर आउँ। येशु ने उससे कहा, जा अपने पती को यहां बुलाला। स्त्री ने उत्तर दिया कि, मैं बिना पती की हूँ। येशु ने उससे कहा, तू ठीक कहती है, कि मैं बिना पती की हूँ, क्योंकि तू पांच पती कर चुकी है, और जिसके पास तू अब है, वो भी तेरा पती नहीं है, ये तूने सच कहा है। स्त्री ने उससे कहा, ये प्रभू, मुझे ग्यात होता है कि तू भविशे द्वक्ता है, हमारे बाप दादा ने इसी पाहाड पर भजन किया, और तुम कहते हो कि वो जगा जा भजन करना चाहिए यरुशलेम में है। ये नारी, मेरी बात की प्रतीतिकर कि वो समय आता है कि तुम न तो इस पाहाड पर पिता का भजन करोगे, न यरुशलेम में तुम जिसे नहीं जानते, उसका भजन करते हो। और हम जिसे जानते हैं, उसका भजन करते हैं। क्योंकि उद्धार यहूदियों में से है, परन्तु वो समय आता है, वरन अब भी है, जिसमें सच्चे भक्त पिता का भजन आतमा और सच्चाई से करेंगे। क्योंकि पिता आपने लिए ऐसे ही भजन करने वालों को धूंडता है, परमेश्वर आतमा है और अवश्य है कि उसके भजन करने वाले आतमा और सच्चाई से भजन करें। स्तिरी ने उससे कहा, मैं जानती हूँ कि मसीह जो कृस्तुस कहलाता है आने वाला है, जब वो आएगा तो हमें सब बातें बता देगा। येश्यू ने उससे कहा, मैं जो तुझ से बोल रहा हूँ, वही हूँ। इतने में उसके चेले आ गए और अचंभा करने लगे कि वो उस्तिरी से बातें कर रहा है, तो भी किसी ने ना कहा कि तु क्या चाहता है या किसली उससे बातें करता है। तविस्तिरी अपना घड़ा छोड़ कर नगर में चली गई, और लोगों से कहने लगी, आओ, एक मनुश्य को देखो, जिसने सब कुछ जो मैंने किया मुझे बता दिया है, कहीं यही तो मसी नहीं है। वे नगर से निकल कर उसके पास आने लगे। इतने में उसके चेले यिशु से ये बिनिती करने लगे कि, हे रब्बी, कुछ खा ले। परंतु उसने उनसे कहा, मेरे पास खाने के लिए ऐसा भोजन है, जिसे तुम नहीं जानते। तब चेलु ने आपस में कहा, क्या कोई उसके लिए कुछ खाने को लाया है? यिशु ने उनसे कहा, मेरा भोजन ये है कि अपने भेजने वाले की इच्छा के अनुसार चलूं और उसका काम पूरा करूं। क्या तुम नहीं कहते कि कटनी होने में अब भी चार महीने पड़े हैं? देखो, मैं तुम से कहता हूँ, अपनी आखें उठा कर खेतों पर द्रिष्टी डालो, कि वे कटनी के लिए पक चुके हैं। और काटने वाला मजदूरी पाता और अनंत जीवन के लिए फल बटोरता है। कि बोने वाला और काटने वाला दोनों मिलकर आनंद करें। क्योंकि इस पर ये कहावत ठीक बैठती है कि बोने वाला और है काटने वाला और। मैंने तुम्हें वो खेत काटने के लिए भेजा, जिसके लिए तुमने परिश्रम नहीं किया, औरोंने परिश्रम किया, और तुम उनके परिश्रम के फल में भागी हुए. उस नगर के बहुत सामरियों ने उस इस तरीके कहने से, जिसने ये गवाही दी थी के, उसने सब कुछ जो मैंने किया है, मुझे बता दिया, विश्वास किया, तब जब ये सामरी उसके पास आये, तो उससे बिनिती करने लगे के, हमारे यहां रहे, सो वो वहां दो दिन तक रहा, और उसके बचन के कारण, और भी बहुतेरों ने विश्वास किया, उन्होंने उस इस तरी से कहा, अब हम तेरे कहने ही से विश्वास नहीं करते, क्योंकि हमने आप ही सुन लिया और जानते हैं, कि यही सचमुच में जगत का उद्धार करता है, फिर उन दो दिनों के बाद, वो वहां से कूच करके गलील को गया, क्योंकि यिश्व ने आप ही साक्षी दी के भविश्य द्वक्ता अपने देश में आदर नहीं पाता, जब वह गलील में आया, तो गलीली आनंद के साथ से मिले, जितने काम उसने यरुशलेम में पर्व क समय किये थे, उन्होंने उन सब को देखा था, क्योंकि वे भी पर्व में गये थे, तब वो फिर गलील के काना में आया, जहां उसने पानी को दाखरस बनाया था, वहां राजा का एक कर्मचारी था, जिसका पुत्र कफर नहूं में बीमार था, वह यह सुनकर, कि यिश्व यहूदिया से गलील में आ गया है, उसके पास गया, और उससे बिन्ती करने लगा कि, चलकर मेरे पुत्र को चंगा कर दे, क्योंकि वो मरने पर था, येश्व ने उससे कहा, जब तक तुम जिन और अदभुत काम न देखोगे, तब तक कदापी विश्वास न करोगे, राजा के कर्मचारी ने उससे कहा, ए प्रभु, मेरे बालक की बित्व होने से पहले चल, येश्व ने उससे कहा, जहां तेरा पुत्र जीवित है, उस मनुष्य ने, येश्व की कही हुई बात की प्रतिती की, और चला गया, वो मार्ग में जाही रहा था के, उसके दास उस से आ मिले, और कहने लगे के, तेरा लड़का जीवित है, उसने उनसे पूछा, किस घड़ी वो अच्छा होने लगा, उन्होंने उससे कहा, कल सात्वे गंटे में उसका जवर उतर गया, तब पिता जान गया, कि ये उसी घड़ी हुआ, जिस घड़ी, येश्व ने उससे कह तेरा पुत्र जीवित है, और उसने, और उसके सारे घराने ने विश्वास किया, ये दूसरा आश्चरी कर्म था, जो येश्व ने येहुदिया से गलेल में आकर दिखाया, अध्याए पांच, इन बातों के पीछे, येहुदियों का एक पर्भ हुआ, और येश्व येश यरुशलेम को गया, यरुशलेम में भेड़ फाटक के पास एक कुंड है, जो इबरानी भाशा में बेत हस्दा कहलाता है, और उसके पांच उसारे हैं, इन में बहुत से बीमार, अंधे, लंगडे, और सूखे अंग वाले, पानी के हिलनी की आशा में पड़े रहते थे, क् क्योंकि नियुक्त समय पर परमेश्वर के स्वर्ग दूर कुंड में उतर कर पानी को हिलाया करते थे, पानी हिलते ही, जो कोई पहले उतरता, वो चंगा हो जाता था, चाहे उसकी बीमारी कुछ भी क्यों ना हो, वहाँ एक मनुष्य था, जो 38 वर्ष से बीमारी में पड़ उससे पूछा, क्या तू चंगा होना चाहता है, उस बीमारी में उसको उतर दिया, हे प्रभु, मेरे पास कोई मनुष्य नहीं, कि जब पानी हिलाया जाए, तो मुझे कुंड में उतारे, परंतु मेरे पहुंशते पहुंशते, दूसरा मुझसे पहले उतर पड़ता है, य और अपनी खाट उठा कर चलने फिरने लगा, वो सब्द का दिन था, इसलिए यहुदी उससे जो चंगा हुआ था, कहने लगे के, आज तो सब्द का दिन है, तुझे खाट उठाना उचित नहीं, उसने उन्हें उतर दिया के, जिसने मुझे चंगा किया, उसी ने मुझसे कहा, अपनी खाट उठा कर चल फिर, उन्होंने उससे पूछा, वो कौन मनुश्य है, जिसने तुझे कहा, खाट उठा कर चल फिर, परन्तु जो चंगा हो गया था, वो नहीं जानता था, वो कौन है, क्योंकि उस जगे में भीड होने के कारण, येशु वहां से हट गया था इन बातों के बाद, वो येशु को मंदिर में मिला, तब उसने उससे कहा, देख, तुझ चंगा हो गया है, फिर से पाप मत करना, ऐसा न हो, कि इससे कोई भारी विपत्ती, तुझ पर आपड़े उस मनुष्य ने जाकर, येशु से कह दिया के, जिसने मुझे चंगा किया, वो येशु है, इस कारण, येशु को सताने लगे, क्योंकि वह ऐसे ऐसे काम सब्त के दिन करता था, इस पर येशु ने उनसे कहा, मेरा पिता, अब तक काम करता है, और मैं भी काम करता हूँ इस कारण, येहुदी और भी अधिक उसके मार डालने का प्रियत्न करने लगे, कि वो ना केवल सब्त के दिन ही विधी को तोड़ता, परन्तु परमेश्वर को अपना पिता कहकर, अपने आपको परमेश्वर के तुल्ले ठहराता था, इस पर येशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, पुत्र आपसे कुछ नहीं कर सकता, केवल वो जो पिता को करते देखता है, क्योंकि जिन जिन कामों को वो करता है, उन्हें पुत्र भी उसी रीति से करता है, क्योंकि पिता पुत्र से प्रीति रखता है, और जो जो काम वो आप करता है, वो सब दिखाता है, और वो इनसे भी बड़े काम उसे दिखाएगा, के तुम अचंभा करो, क्योंकि जैसे पिता मरे हुऊं को उठाता और जिलाता है, वैसा ही पुत्र भी जिन्हें चाहता है, उन्हें जिलाता है, और पिता किसी का न्याए भी नहीं करता, परन्तु न्याए करने का सब काम पुत्र को सौंप दिया है, इसलिए कि सब लोग जैसे पिता का आदर करते हैं, वैसा ही पुत्र का भी आदर करें, जो पुत्र का आदर नहीं करता, वो पिता का, जिसने उसे भीजा है, आदर नहीं करता, मैं तुमसे सच कहता हूं, जो मेरा वचन सुनकर, मेरे भेजने वाले की प्रतीती करता है, अनंत जीवन उसका है, और उस पर डंड की आज्या नहीं होती, परन्तु वो मृत्यु से पार होकर, जीवन में प्रवेश कर चुका है, मैं तुमसे सच सच कहता हूं, वो समय आता है, और अब है, जिसमें मृतक, परमेश्वर के पुत्र का शब्द सुनेंगे, और जो सुनेंगे, वे जीएंगे, क्योंकि जिस रीती से, पिता अपने आप में जीवन रखता है, उसी रीती से, उसने पुत्र को भी ये अधिकार दिया है, कि अपने आप में जीवन रखे, वरन उसे न्याय करने का अधिकार दिया है, इसलिए कि वो मनुष्य का पुत्र है, इससे अचंभा मत करो, क्योंकि वो समय आता है, कि जितने कब्रों में हैं, उसका शब्द सुनकर निकलेंगे, जिन्होंने भलाई की है, वे जीवन के पुनर्थान के लिए जीवठेंगे, और जिन्होंने बुराई की है वे दंड के पुनर्थान के लिए जी उठेये मैं अपने आप से कुछ नहीं कर सकता जैसा सुनता हूं वैसा न्याय करता हूं और मेरा न्याय सच्चा है क्योंकि मैं अपनी इच्छा नहीं परन्तु अपने भेजने वालों की इच्छा चाहता हूँ यदि मैं आप ही अपनी गवाही दूँ तो मेरी गवाही सच्ची नहीं एक और है जो मेरी गवाही देता है और मैं जानता हूँ कि वो मेरी जो गवाही देता है वो सच्ची है तुमने युहन्ना से पुछवाया और उसने सच्चाई की गवाही दी है परन्तु मैं अपने विशय में मनुष्य की गवाही नहीं चाहता तो भी मैं ये बातें इसलिए कहता हूँ कि तुम्हें उद्धार मिले वो तो जलता और चमकता हुआ दीपक था और तुम्हें कुछ देर तक उसकी ज्योती में मगन होना अच्छा लगा परन्तु मेरे पास जो गवाही है वो युहन्ना की गवाही से बड़ी है जो काम पिता ने मुझे पूरा करने को सौपा है अर्थाद यही काम जो मैं करता हूँ वे मेरे गवाह है कि पिता ने मुझे भेजा है और पिता जिसने मुझे भेजा है उसी ने मेरी गवाही दी है तुमने न कभी उसका शब्द सुना और न उसका रूप देखा है तुम उसके वचन को मन में स्थिर नहीं रखते क्योंकि जिसे उसने भेजा उसकी प्रतीति नहीं करते तुम पवित्र शास्त्र में धूनते हो क्योंकि समझते हो कि उसमें अनंत जीवन तुम्हें मिलता है और वही है जो मेरी गवाही देता है फिर भी तुम जीवन पाने के लिए मेरे पास आना नहीं चाहते मैं मनुष्यों से आदर नहीं चाहता परन्तु मैं तुम्हें जानता हूं कि तुम में परमेश्वर का प्रेम नहीं मैं अपने पिता के नाम से आया हूं और तुम मुझे ग्रहन नहीं कर ले यदि कोई और अपने ही नाम से आये तो उसे ग्रहन कर लोगे तुम जो एक दूसरे से आदर चाहते हूं और वो आदर जो अद्वैत परमेश्वर की ओर से है नहीं चाहते किस प्रकार विश्वास कर सकते हूं जिस पर तुमने भरोसा रखा है क्योंकि यदि तुम मूसा की प्रतीती करते तो मेरी भी प्रतीती करते इसलिए कि उसने मेरे विशय में लिखा है परन्तु यदि तुम उसकी लिखी हुई बातों की प्रतीती नहीं करते तो मेरी बातों की क्यों कर प्रतीती करोगे अध्याय चै इन बातों के बाद यिश्व गलील की जील अर्थार्थ तिबीरियास की जील के पास गया और एक बड़ी भीड उसके पीछे हुली क्योंकि जो आश्चरिय कर्म वो बिमारों पर दिखाता था वो उनको देखते थे तब यिश्व पहार पर चड़कर अपने चेलों के साथ वहां बैठा और यहूदियों के फसह का पर्व निकट था तब यिश्व ने अपनी आँखें उठा कर एक बड़ी भीड को अपने पास आते देखा और फिलिपुस से कहा के हम इनके भोजन के लिए कहां से रोटी मोल लाएं परंतु उसने ये बात उसे परकने के लिए कही क्योंकि वो आप जानता था कि वो क्या करेगा फिलिपुस ने उसको उत्तर दिया के दो सौ दीनार की रोटी भी उनके लिए पूरी ना होगी के उनमें से हर एक को थोड़ी थोड़ी मिल जाए उसके चेलों में से शमौन के भाई अंद्रियास ने उससे कहा यहां एक लड़का है जिसके पास जौ की पांच रोटी और दो मचलिया है परन्तु इतने लोगों के लिए वो क्या है यिशू ने कहा के लोगों को बैठा दो उस जगे बहुत घास थी जब वे लोग जो गिरिती में लगभग पांच हजार थे बैठ गे तब यिशू ने रोटियां ली और धन्यवाद करके बैठने वालों को बाट दी और वैसे ही मचलियों में से जितनी वे चाहते थे बाट दिया जब वे खा कर तृप्त हो गए तो उसने अपने चेलों से कहा के बचे हुए टुकडे बटोर लो कि कुछ फैका न जाए सो उन्होंने बटोरा और जबकि पांच रोटियों के टुकडे जो खाने वालों से बच रहे थे उनकी बारह टोकरियां भरी तब जो आश्चरी कर्म उसने कर दिखाया उसे वे लोग देख कर कहने लगे के वो भविश्द वक्ता जो जगत में आने वाला था निश्य यही है यिश्व ये जानकर कि वे मुझे राजा बनाने के लिए आकर पकड़ना चाहते हैं फिर पहाड पर अकेला चला गया फिर जब संध्या हुई तो उसके चेले जील के किनारे गए वे नाओ पर चड़कर जील के पास कफर नहूं को जाने लगे उस समय अधेरा हो गया था और यिश्व अभी तक उनके पास नहीं आया था और आधी के कारण जील में लहरें उठने लगी सो जब वे खेते खेते तीन जार मील के लगभग निकल गए तो उन्होंने यश्व को जील पर जलते और नाओ के निकट आते देखा और ढर गए परन्तु उसने उनसे कहा मैं हू दलो मान सो वे उसे नाओ पर चड़ा लेने के लिए तैयार हुए और तुरंत वे नाओ उस स्थान पर जा पहुँची जहां वे जा रहे थे दूसरे दिन उस भीड ने जो जील के पार खड़ी थी ये देखा कि यहां एक को छोड़ कर और कोई छोटी नाओ ना थी और येश्व अपने चेलों के साथ उस नाओ पर ना चड़ा था परंतु केवल उसके चेले चले गए थे तो भी और छोटी नामे तिवरियास से उस जगे के निकट आई जहां उन्होंने प्रभु के धन्यवाद करने के बाद रोटी खाई थी सो जब भीड ने देखा कि यहां ना येश्व है और ना उसके चेले तो वे भी छोटी छोटी नाओं पर चड़कर येश्व को ढूंडते हुए कफर नहून को पहुचे और जील के पार उससे मिल कर कहा हे रभी तु यहां का बाया येश्व ने उत्तर दिया मैं तुमसे सच सच कहता हूँ तुम मुझे इसलिए नहीं ढूंडते हो कि तुमने अचम्भित काम देके परन्तु इसलिए कि तुम रोटियां खाकर त्रिप्त हुए नाशमान भोजन के लिए परिश्रम न करो परन्तु उस भोजन के लिए जो अनन्त जीवन तक ठहरता है जिसे मनुष्य का पुत्र तुम्हें देगा क्योंकि पिता अर्थात परमेश्वर ने उसी पर छाप कर दी है उन्होंने उससे कहा परमेश्वर के कारे करने के लिए हम क्या करें? येश्वर ने उन्हें उत्तर दिया परमेश्वर का कारे ये है कि तुम उस पर जिसे उसने भेजा है विश्वास करो तब उन्होंने उससे कहा फिर तू कौन सा चिन्न दिखाता है कि हम उसे देख कर तेरी प्रतीती करें? तू कौन सा काम दिखाता है? हमारे बाब दादों ने जंगल में मन्ना खाया जैसा लिखा है कि उसने उन्हें खाने के लिए स्वर्ग से रोटी दी येश्यो ने उनसे कहा मैं तुमसे सच-सच कहता हूँ कि मूसा ने तुम्हें वो रोटी स्वर्ग से न दी परन्तु मेरा पिता तुम्हें सच्ची रोटी स्वर्ग से देता है क्योंकि परमेश्वर की रोटी वही है जो स्वर्ग से उतर कर जगत को जीवन देती है तब उन्होंने उससे कहा हे प्रभू ये रोटी हमें सर्वता दिया कर येश्यो ने उनसे कहा जीवन की रोटी मैं हूँ, जो मेरे पास आएगा वह कभी भूखा न होगा, और जो मुझ पर विश्वास करेगा वह कभी प्यासा न होगा, परन्तु मैंने तुमसे कहा कि तुमने मुझे देख भी लिया है, तो भी विश्वास नहीं करते, जो कुछ पीता मुझे देता है, वह सब मेरे पास आएगा, और जो कोई मेरे पास आएगा, उसे मैं कभी न निकालूंगा, क्योंकि मैं अपनी इच्छा नहीं, वरन अपने भेजने वाले की इच्छा पूरी करने के लिए स्वर्ग से उत्रा हूँ, और मेरे भेजने वाले की इच्छा यह है, कि जो कुछ उसने मुझे दिया है, उसमें से मैं कुछ न खोऊंँ, प्रन्तु उसे अंतिम दिन फिर जिला उठाऊंँ, क्योंकि मेरे पिता के इच्छा यह है, कि जो कोई पुत्र को देखे और उस पर विश्वास करे, वो अनन जिवन पाए, और मैं उसे अंतिम दिन फिर जिला उठाऊ सो, यहूदी उस पर कुड़कुडाने लगे, इसलिए कि उसने कहा था, कि जो रोटी स्वर्ग से उत्री, वो मैं। और उन्होंने कहा, क्या ये यूसुफ का पुत्र यू नहीं, जिसके माता पिता को हम जानते हैं, तो वो कैसे कहता है कि मैं स्वर्ग से उत्रा हूँ। यू ने उनको उत्तर दिया, आपस में मत कुड़कुडाओ, कोई मेरे पास नहीं आ सकता, जब तक पिता जिसने मुझे भेजा है, उसे ख अविश्यत वक्ताओं के लेखों में ये लिखा है, कि वे सब परमेश्वर की ओर से सिखाए हुए होंगे, जिस किसी ने पिता से सुना और सीखा है, मेरे पास आता है, ये नहीं कि किसी ने पिता को देखा, परंतु जो परमेश्वर की ओर से है, केवल उसी ने पिता को दे मैं तुम से सच सच कहता हूँ कि जो कोई विश्वास करता है अनन्त जीवन उसी का है जीवन की रोटी मैं हूँ तुम्हारे बाप दादों ने जंगल में मन्ना खाए और मर गए ये वो रोटी है जो स्वर्ग से उतरती है ताकि मनुष्य उसमें से खाए और नमरे जीवन की रोटी जो स्वर्ग से उतरी मैं हूँ यदि कोई इस रोटी में से खाए तो सरवदा जीवित रहेगा और जो रोटी मैं जगत के जीवन के लिए दूँगा वो मेरा मांस है इस पर यहूदी ये कहकर आपस में जगडने लगे के ये मनुश्य क्यों कर हमें अपना मांस खाने को दे सकता है ये शू ने उन से कहा मैं तुम से सच सच कहता हूँ जब तक मनुश्य के पुत्र का मांस न खाओ और उसका लोहू न प्यो तुम में जीवन नहीं जो मेरा मांस खाता और मेरा लोहू पीता है अनन्त जीवन उसी का है और मैं अन्तिम दिन फिर उसे जिला उठाओंगा क्योंकि मेरा मांस वास्तव में खाने की वस्तु है जो मेरा मांस खाता और लोहू पीता है वो मुझमें फ्थिर बना रहता है और मैं उसमें जैसा जीवते पिता ने मुझे भेजा और मैं पिता के कारण जीवित हूँ वैसा ही वो भी जो मुझे खाएगा मेरे कारण जीवित रहेगा जो रोटी स्वर्ख से उत्री यही है बाप दादों के समान नहीं कि खाया और मर गए जो कोई यह रोटी खाएगा वो सरवदा जीवित रहेगा यह बातें उसने कफर नहूं के एक आराधना अलय में उपदेश देते समय कहीं इसलिए उसके चेलों में से बाउतों ने यह सुन कर कहा के यह बात कठोर है इसे कौन सुन सकता है यिश्व ने अपने मन में यह जान कर कि मेरे चेले आपस में इस बात पर कुड़कुराते हैं उनसे पूछा क्या इस बात से तुम्हें ठोकर लगती है यदि मनुष्य के पुत्र को जहां वो पहिले था वहां उपर जाते देखोगे तो क्या होगा आत्मा तो जीवन दायक है, शरीर से कुछ लाब नहीं जो बातें मैंने तुम से कही हैं, वे आत्मा हैं और जीवन भी है परन्तु तुम में से कितने ऐसे हैं, जो विश्वास नहीं करते येश्यू तो पहले ही से जानता था कि जो विश्वास नहीं करते वे कौन है और कौन उसे पकड़वाएगा और उसने कहा इसलिए मैंने तुम से कहा था कि जब तक किसी को पिता की ओर से ये वर्दान न दिया जाए तब तक वो मेरे पास नहीं आ सकता इस पर उसके चेलों में से बहुतेरे उल्टे फिर गए और उसके बाद उसके साथ ना चले तब येश्यू ने उन बारों से कहा क्या तुम भी चले जाना चाहते हो शमान पतरस्त ने उसको उत्तर दिया कि हे प्रभू हम किसके पास जाएं अनन्थ जीवन की बाते तो तेरे ही पास हैं हमने विश्वास किया है और जान गए हैं कि परमेश्वर का पवित्र जन तू ही है येश्यू ने उन्हें उत्तर दिया क्या मैंने तुम बारों को नहीं चुन लिया तो भी तुम में से एक व्यक्ति शैदान है ये उसने शमान इस क्रियोती के पुत्र यहुदा के विशै में कहा क्योंकि यही जो उन बारों में था उसे पगड़वाने को था अध्याय साथ इन बातों के बाद येश्यू गलील में फिरता रहा यहुदी उसे मार डालने का यत्र कर रहे थे इसलिए वो यहुदियों में फिरना ना चाहता था और यहुदियों का मंडपों का पर्व निकट था इसलिए उसके भाईयों ने उससे कहा यहां से कूच करके यहूदियों में चला जा कि जो काम तू करता है उन्हें तेरे चेले भी देखे क्योंकि ऐसा कोई न होगा जो प्रसिद्ध होना चाहे और छिपकर काम करे यदि तू ये काम करता है तो अपने तई जगत पर प्रकट कर क्योंकि उसके भाई भी उस पर विश्वास नहीं करते थे तब येशु ने उनसे कहा मेरा समय अभी तक नहीं आया परंतु तुम्हारे लिए सब समय है जगत तुमसे बैर नहीं कर सकता परंतु वो मुझसे बैर करता है क्योंकि मैं उसके विरोध में ये गवाही देता हूं कि उसके काम बुरे है तुम पर्ब में जाओ मैं अभी इस पर्ब में नहीं जाता क्योंकि अभी तक मेरा समय पूरा नहीं हुआ वो उनसे ये बातें कहकर कलील ही में रहे गया परंतु जब उसके भाई पर्ब में चले गए तो वह आप ही प्रकट में नहीं परंतु मानो गुप्त हो कर गया सो यहुदी पर्ब में उसे ये कहकर ढूणने लगे कि वो कहां है लोगों में उसके विशय में चुपके चुपके बहुत सी बाते हुई कितने कहते थे वह भला मनुशे है और कितने कहते थे नहीं वो लोगों को भरमाता है तो भी यहुदीयों के भय के मारे कोई वेक्ती उसके विशय में खुल कर नहीं बोलता था और जब पर्व के आधे दिन बीट गए तो यिशु मंदिर में जाकर उपदेश करने लगा तब यहूदियों ने अचंभा करके कहा के इसे बिना पढ़े विद्या कैसे आ गई यिशु ने उत्तर दिया के मेरा उपदेश मेरा नहीं परंतु मेरे भेजने वाले का है यदि कोई उसकी इच्छा पर चलना चाहे तो वो इस उपदेश के विशय में जान जाएगा कि वो परमेश्वर की ओर से है या मैं अपनी ओर से कहता हूँ जो अपनी ओर से कुछ कहता है वो अपनी ही बढ़ाई चाहता है परंतु जो अपने भेजने वाले की बढ़ाई चाहता है वही सच्चा है और उसमें अधर्म नहीं क्या मूसा ने तुमें व्यवस्था नहीं दी तो भी तुम में से कोई व्यवस्था पर नहीं चलना तुम क्यूं मुझे मार डालना चाहते लोगों ने उत्तर दिया के तुझ में तुष्टात्मा है कौन तुझे मार डालना चाहता है येशू ने उनको उत्तर दिया के मैंने एक काम किया और तुम सब अचंभा करते हो इसी कारण मूसा ने तुम्हें खतने की आज्या दी है ये नहीं कि वो मूसा की ओर से है परन्तु बाप दादों से चली आई है और तुम सब्द के दिन को मनुष्य का खतना करते हो जब सब्द के दिन मनुष्य का खतना किया जाता है कि मूसा की व्यवस्था की आज्या दल न जाए तो तुम मुझ पर क्यूं इसलिए क्रोध करते हो कि मैंने सब्द के दिन एक मनुष्य को पूरी रीती से जंगा किया मुह देखकर न्याय न चुकाओ परन्तु ठीक ठीक न्याय चुकाओ तब कितने यरुशले में कहने लगे क्या यह वही नहीं जिसके मार डालने का प्रयपन किया जा रहा है परन्तु देखो वो तो खुलमखुला बाते करता है और उससे कोई कुछ नहीं कहता क्या संबभ है कि सरदारों ने सच-सच जान लिया है कि यही मसी है इसको तो हम जानते हैं कि यह कहा का है परन्तु मसीह जब आएगा तो कोई न जानेगा कि वो कहा का है तब येशु ने मंदिर में उपदेश देते हुए पुकार के कहा तुम मुझे जानते हो और ये भी जानते हो कि मैं कहा का हूँ मैं तो आपसे नहीं आया परन्तु मेरा भेजने वाला सच्चा है उसको तुम नहीं जानते मैं उसे जानता हूँ क्योंकि मैं उसकी ओर से हूँ और उसी ने मुझे भेजा है इस पर उन्होंने उसे पकड़ना चाए तो भी किसी ने उस पर हाथ लड़ा क्योंकि उसका समय अग तक ना आया था और भीड में से बहुतेरों ने उस पर विश्वास किया और कहने लगे मसी जब आएगा तो क्या इससे अधिक अशरे कर्म दिखाएगा जो इसने दिखाए फरीसियों ने लोगों को उसके विशय में ये बाती चुपके चुपके करते सुनाओ और महायाज को और फरीसियों ने उसके पकड़ने को सिपाही भीजे इस पर येश्यों ने कहा मैं थोड़ी देर तक और तुम्हारे साथ हूँ तब अपने भेजने वाले के बास चला जाओगा तुम मुझे ढूंडोगे पर तुम नहीं पाओगे और जहां मैं हूँ वहां तुम नहीं आ सकते येहुदियों ने आफस में कहा ये कहा जाएगा कि हम इसे ना पाएंगे क्या वो उनके पास जाएगा जो युनानियों में तितर बितर होकर रहते हैं और युनानियों को भी उप्तेश देगा ये क्या बात है जो उसने कही तुम मुझे ढूंडोगे पर तुम ना पाओगे और जहां मैं हूँ वहां तुम नहीं आ सकते फिर पर्व के अंतिन दिन जो मुख्य दिन है येशु खड़ा हुआ और पुकार कर कहा यदि कोई पियासा हो तो मेरे पास आकर पिये जो मुझे पर विश्वास करेगा जैसा मवित्र शास्त्र में आया है उसके हिर्दे में से जीवन के जलकी नदियां पह निकलेंगी उसने ये वचन उस आत्मा के विशय में कहा जिसे उस पर विश्वास करने वाले पाने पर थे क्योंकि आत्मा अब तक ना उत्रा था क्योंकि यिश्यू अब तक अपनी महिमा को ना पहुचा था तब भीड में से किसी किसी ने ये बातें सुनकर कहा सच मुच यही वो भविशय द्रकता है और उने कहा ये मसी है परंतु किसी ने कहा क्यों क्या मसी गलील से आएगा क्या पवित्र शास्त्र में ये नहीं आया कि मसी दाउद के बंच से और बैदलेहम गाउं से आएगा जहां दाउद रहता था सो उसके कारण लोगों में फूट पड़ी उन में से कितने उसे पकड़ना चाहते थे परन्तु किसी ने उस पर हाथ ना डाला तब सिपाही महायाजकों और फरीसियों के पास आये और उन्होंने उनसे कहा तुम उसे क्यों नहीं लाए? सिपाहियों ने उत्तर दिया कि किसी मनिश्य ने कभी ऐसे बाते ना की फरीसियों ने उनको उत्तर दिया क्या तुम भी भर्माए गए हो, क्या सरदारों या फरीसियों में से किसी ने भी उस पर विश्वास किया है, परंतु ये लोग जो व्यवस्था नहीं जानते, स्रापित हैं। निकूदेम उसने जो पहले उसके पास आया था और उनमें से एक था, उनसे कहा, क्या हमारी विवस्था, किसी व्यवस्थी को जब तक पहले उसकी सुनकर जान ना ले, कि वो क्या करता है, दोशी ठेराती है, उन्होंने उससे उत्तर दिया, क्या तू भी गलील का है, ढूंड और देख कि गलील से कोई भविश्य द्वक्ता प्रकट नहीं होने का, तब सब कोई अपने अपने घर को गए, अध्याय आज, परंतु यिशु जैतून के पहाड़ पर गया, और भोर को फिर मंदिर में आया, और सब लोग उसके पास आये, और वो बैठ कर उन्हें उपद गई थी, और उसको बीच में खड़ी करके यिशु से कहा, हे गुरू, यह स्त्री व्यविचार करते हुए ही पकड़ी गई है, व्यवस्था में मुशा ने हमें आग्या दी है, कि ऐसी स्त्रियों को पथरवा करें, तु इस्त्री के विशे में क्या कहता है, उन्होंने उसक पोचते ही रहे, तो उसने सीधे होकर उनसे कहा के, तुम में जो निश्पाफ हो, वही पहले उसको पत्थर मारे, और फिर जुक कर, भूमी पर उंगली से लिखने लगा, परन्तु वे ये सुनकर, पड़ों से लेकर छोटों तक, एक-एक करके निकल गए, और येशु अके जा गए, क्या किसी ने तुझ पर दंड की आज्या न दी? उसने कहा, ये प्रभू, किसी ने नहीं, येशु ने कहा, मैं भी तुझ पर दंड की आज्या नहीं देता, जा और फिर पाब न करना, तब येशु ने फिर लोगों से कहा, जगत की जोती मैं हूँ, जो मेरे आज़ार में न चलेगा, परन्तु जीवन की जोती पाएगा, फरीसियों ने इससे कहा, तु अपनी गवाही आप देता है, तेरी गवाही ठीक नहीं, येशु ने उनको उतर दिया, यदि मैं अपनी गवाही आप देता हूँ, तो भी मेरी गवाही ठीक है, क्योंकि मैं जा कहां को जाता हूँ, परंतु तुम नहीं जानते कि मैं कहां से आया हूँ, या कहां को जाता हूँ, तुम शरीर के अनुसार न्याय करते हो, मैं किसी का न्याय नहीं करता, और यदि मैं न्याय करूं भी, तो मेरा न्याय सच्चा है, क्योंकि मैं अकेला नहीं परंतु मैं हूँ और पिता है जिसने मुझे भेजा और तुम्हारी व्यवस्था में भी लिखा है कि दो जनों की गवाही मिलकर ठीक होती है एक तो मैं आप अपनी गवाही देता हूँ और दूसरा पिता मेरी गवाही देता है जिसने मुझे भेजा उन्होंने उससे कहा तेरा पिता कहा है येशोंने उत्तर दिया के ना तुम मुझे जानते हो ना मेरे पिता को यदि मुझे जानते तो मेरे पिता को भी जानते ये बाते उसने मंदिर में उपदेश देते हुए भंडार घर में कही और किसी ने उसे ना पकड़ा क्योंकि उसका समय अब तक नहीं आया था उसने फिर उनसे कहा मैं जाता हूँ और तुम मुझे ढूंडोगे और अपने पाप में मरोगे जहां मैं जाता हूँ वहां तुम नहीं आ सकते इस पर यहूदियों ने कहा क्या वो अपने आप को माल डालेगा जो कहता है कि जहां मैं जाता हूँ वहां तुम नहीं आ सकते उसने उनसे कहा तुम नीचे के हो मैं उपर का हूँ, तुम संसार के हो, मैं संसार का नहीं, इसलिए मैंने तुम से कहा, कि तुम अपने पापों में मरोगे, क्योंकि यदि तुम विश्वास न करोगे, कि मैं वही हूँ, तो अपने पापों में मरोगे उन्होंने उससे कहा, तू कान है? यिशुने उनसे कहा, वही हूँ जो प्रारंब से तुमसे कहता आया हूँ तुम्हारे विशय में मुझे बहुत कुछ कहना और निरणय करना है परंतु मेरा भेजने वाला सच्चा है और जो मैंने उस से सुना है वही जगत से कहता हूँ वे ना समझे के वे उनसे पिता की विशय में कहता है तब यिशू ने कहा के जब तुम मनुष्य के पुत्र को उंचे पर चड़ाओगे तो जानोगे कि मैं वही हूँ और अपने आप से कुछ नहीं करता परंतु जैसे मेरे पिता ने मुझे सिखाया वैसे ही ये बाते कहता हूँ और मेरा भेजने वाला मेरे साथ है उसने मुझे अकेला नहीं छोड़ा क्योंकि मैं सरवदा वही काम करता हूँ जिससे वो प्रसन्न होता है वह ये बाते कहे ही रहा था कि बहुतेरों ने उस पर विश्वास किया तब यिश्व ने उन यहूदियों से जिन्होंने उसकी प्रतिती की थी कहा यदि तुम मेरे वचन में बने रहोगे, तो सचमुच मेरे चेले ठहरोगे, तुम सत्य को जानोगे, और सत्य तुम्हें स्वतंत्र करेगा। उन्होंने उसको उत्तर दिया कि, हम तो इब्राहीम के वच से हैं, और कभी किसी के दास नहीं हुए, फिर तु क्योंकर कहता है कि तुम स्वतंत्र हो जाओगे। येशु ने उनको उत्तर दिया, मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि जो कोई पाप करता है, वो पाप का दास है, और दास सदा घर में नहीं रहता, पुत्र सदा रहता है। सो यदी पुत्र तुम्हें स्वतंत्र करेगा, तो सच मुझ तुम स्वतंत्र हो जाओगे। मैं जानता हूँ, कि तुम इबराहीम के वंश से हो, तो भी मेरा वचन तुमारे हिर्दे में जगह नहीं पाता। इसलिए तुम मुझे मार डालना चाहते हो, मैं वही कहता हूँ, जो मैंने अपने पिता के यहां देखा है, और तुम वही करते रहते हो, जो तुमने अपने पिता से सुना है। उन्होंने उसको उत्तर दिया हमारा पिता तो इबराहीम है येशु ने उनसे कहा यदि तुम इबराहीम की संतान होते तो इबराहीम के समान काम करते परन्तू अब तुम मुझ ऐसे मनुष्य को मार डालना चाहते हो जिसने तुमें वो सत्य वचन बताया जो परमेश्वर से सुना ये तो इबराहीम ने नहीं किया था तुम अपने पिता के समान काम करते हो उन्होंने उससे कहा हम व्यभीचार से नहीं जन में हमारा एक पिता है अर्थाद परमेश्वर येशु ने उनसे कहा यदि परमेश्वर तुम्हारा पिता होता, तो तुम मुझसे प्रेम रखते, क्योंकि मैं परमेश्वर में से निकल कर आया हूँ, मैं आप से नहीं आया, परन्तु उसी ने मुझे भेजा है, तुम मेरी बात क्यों नहीं समझते, इसलिए कि मेरा वचन सुन नहीं सकते, तुम तो अपने पिता शैतान से हो, और अपने पिता की लालसाओं को पूरा करना चाहते हो, वो तो आरंब से हत्यारा है, और सत्य पर स्थिर न रहा, क्योंकि सत्य उसमें है ही नहीं, जब वो जूट बोलता है, तो अपने सवभाव ही से बोलता है, क्योंकि वो जूटा है, वरन ज धूत का पिता है परन्तु मैं जो सच बोलता हूँ इसलिए तुम मेरी प्रतीती नहीं करते तुम मेंसे कौन मुझे पापी ठहराता है और यदि मैं सच बोलता हूँ तो तुम मेरी प्रतीती क्यों नहीं करते जो परमेश्वर से होता है वो परमेश्वर की बातें सुनता है औ से कहा क्या हम ठीक नहीं कहते कि तु सामरी है और तुझ में दुष्टात्मा है येश्यों ने उत्तर दिया कि मुझ में दुष्टात्मा नहीं परन्तु मैं अपने पिता का आदर करता हूं और तुम मेरा निरादर करते हो परन्तु मैं अपनी प्रतिष्ठा नहीं चाहता हां एक है जो चाहता है और न्याय करता है मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि यदी कोई व्यक्ति मेरे वजन पर चलेगा तो वो अनंत काल तक मृत्यू को न देखेगा यहूदियों ने उससे कहा कि अब हमने जान लिया कि तुछ में तुष्ट आत्मा है इब्राहीम मर गया और भुश्य द्वक्ता भी मर गये हैं और तुख कहता है कि यदी कोई मेरे वजन पर चलेगा तो वो अनंत काल तक मृत्यू का स्वाद न चकेगा हमारा पिता इब्राहीम तो मर गया क्या तुछ उससे बढ़ा है भविश्य द्वक्ता भी मर गए तु अपने आपको क्या ठहराता है येश्यो ने उत्तर दिया यदि मैं आप अपनी महिमा करू तो मेरी महिमा कुछ नहीं परन्तु मेरी महिमा करने वाला मेरा पिता है जिसे तुम कहते हो कि वो हमारा परमेश्वर है और तुमने तो उसे नहीं जाना परन्तु मैं उसे जानता हूँ और यदि कहूँ कि मैं उसे नहीं जानता तो मैं तुम्हारी नाई जूटा ठहरूँगा परन्तु मैं उसे जानता और उसके वचन पर चलता हूँ तुम्हारा पिता इबराहीम मेरा दिन देखने की आशा से बहुत मगन था और उसने देखा और आनंद किया यहूदियों ने उससे कहा अब तक तू पचास वर्ष का नहीं फिर भी तूने इबराहीम को देखा है यिशु ने उससे कहा मैं तुम से सच सच कहता हूँ कि पहले इसके की इबराहीम उत्पन हुआ मैं हूँ तब उन्होंने उसे मारने के लिए पत्थर उठाय परन्तू यिशु छिपकर मंदिर से निकल गया अध्याए नौ फिर जाते हुए उसने एक मनुष्य को देखा जो जन्मकांधा था उसके चेलों ने उससे पूछा हे रब्भी किसने पाप किया था कि ये अंधा जन्मा इस मनुष्य ने या उसके माता पिता ने येशु ने उत्तर दिया कि न तो इसने पाप किया था न इसके माता पिता ने परन्तू ये इसलिए हुआ कि परमेश्वर के काम उसमें प्रगट हूँ, जिसने मुझे भेजा है, हमें उसके काम दिन ही दिन में करना अवश्य है, वो रात आने वाली है, जिसमें कोई काम नहीं कर सकता, जब तक मैं जगत में हूँ, तब तक जगत की जोती हूँ ये कहकर उसने भूमी पर थूका, और उस थूक से मिट्टी सानी, और वो मिट्टी उस अंधे की आँखों पर लगा कर उससे कहा, जा शिलोह के कुंड में धोले, जिसका आर्थ भेजा हुआ है, सो उसने जाकर धोया, और देखता हुआ लाटाया, तब पड़ोसी और जिन्हो उने पहले उसे भीक मांगते देखा था, कहने लगे, क्या ये वो ही नहीं, जो बैठा भीक मांगा करता था, कित्रों ने कहा, ये वही है, और उने कहा, नहीं, परंतु उसके समाल है, उसने कहा, मैं वही हूँ, तब वे उससे पूछने लगे, तेरे आँखे कैसे खुल ये शू नामा के एक व्यक्ती ने मिट्टी सानी, और मेरी आँखों पर लगा कर मिट्से कहा, शिलो में जाकर धोले, मैं गया और धोकर देखने लगा, उन्होंने उससे पूछा, वो कहा है, उसने कहा, मैं नहीं जानता, लोग, उसे यो पहले अंधा था, फरीसियों के पा का दिन था, फिर फरीसियों ने भी उससे पूछा, तेरी आँखें किस रिती से खुल गई, उसने कुन से कहा, उसने मेरी आँखों पर मिट्टी लगाई, फिर मैंने धोलिया, और अब देखता हूँ, इस पर कई फरीसियों कहने लगे, वो मनुष्ये परमेश्वर की योड से नहीं, क्योंकि वो सबत का दिन नहीं मानता, औरोंने कहा, पापी मनुष्ये कैसे ऐसे चिन दिखा सकता है, सो उनमें फूट पड़ी, उन्होंने उस अंधे से फिर कहा, उसने जो तेरी आँखें खोली, तु उसके विशय में क्या कहता है, उसने कहा, वो भविश्यत वक परंतु, यहूदियों को विश्वास ना हुआ कि यह अंधा था, और अब देखता है, जब तक उन्होंने उसके माता पिता को, जिसकी आखें खुल गई थी, बुला कर उनसे ना पूचा, क्या यह तुम्हारा पुत्र है, जिसे तुम कहते हो कि अंधा जन्मा था, अब वो क्यों कर देखता है, उसके माता पिता ने उत्तर दिया, हम तो जानते हैं कि यह हमारा पुत्र है, और अंधा जन्मा था, प्रंतु हम नहीं जानते हैं कि अग क्यों कर देखता है, और ना यह जानते हैं कि किसने उसकी आखें खोली, वो सयाना है, उसी से पूचलो, वो अप कोई कहे के वो मसी है तो आराधनालय से निकाला जाए इसी कारण उसके माता पिता ने कहा के वो सयाना है उसी से पूछ लो तब उन्होंने उस मनुष्य को जो अंधा था दूसरी बार बुला कर उससे कहा परमेश्वर की स्तुतिकार हम तो जानते हैं कि वो मनुष्य पापी है उसने उत्तर दिया मैं नहीं जानता कि वो पापी है या नहीं मैं एक बाद जानता हूँ कि मैं अन्धा था और अब देखता हूं उन्होंने उससे फिर कहा कि उसने तेरे साथ क्या किया और किस तरह तेरी आउंखें खोली उसने उनसे कहा मैं तो तुम से कह चुका और तुमने ना सुना अब दूसरी बार क्यों सुनना चाहते हो या तुम भी उसके चेले होना चाहते हो तब वे उसे बुरा भला कहकर बोले तू ही उसका चेला है हम तो मूसा के चेले है हम जानते हैं कि परमेश्वर ने मूसा से बाते की पर अंतो इस मनुष्य को नहीं जानते की कहाँ का है उसने उनको उत्तर दिया यह तो अचंपी की बात है कि तुम नहीं जानते कि कहा का है तो भी उसने मेरी आँखे खोल दी हम जानते हैं कि परमेश्वर पापियों की नहीं सुनता पारंतु यदि कोई परमेश्वर का भथ हो और उसकी इच्छा पर चलता हो तो वहे उसकी सुनता है जगत के आरंभ से यह कभी सुनने में नहीं आया कि किसी ने भी जन्म के अंधे की आखे खोली हो यदि यह परमेश्वर की और से ना होता तो कुछ भी नहीं कर सकता उन्हों ने उसको उत्तर दिया के तू तो बिलकुल पापों में जन्मा है तू हमें क्या सिखाता है और उन्हों ने उसे बाहर निकाल दिया येशु ने सुना के उन्हों ने उसे बाहर निकाल दिया है और जब उससे भेंट हुई तो कहा कि क्या तू परमेश्वर के पुत्र पर विश्वास करता है उसने उत्तर दिया कि हे प्रभु, वह कौन है कि उस पर विश्वास करूं? येशु ने उससे कहा, तुने उसे देखा भी है, और जो तेरे साथ बाते कर रहा है, वही है. उसने कहा, हे प्रभु, मैं विश्वास करता हूं. और उसे दंडवत किया, तब येशु ने कहा, मैं इस जगत में नियाए के लिए आया हूं, कि जो नहीं देखते, वे देखें, और जो देखते हैं, वे अंधे हो जाएं. जो फरीसी उसके साथ थे, उन्होंने ये बाते सुनकर उससे कहा, क्या, हम भी अंधे हैं? इशु ने उनसे कहा, यदि तुम अंधे होते, तो पापी न ठहरते, पर तुम अब कहते हो, कि तुम देखते हो, इसलिए तुम्हारा पाप बना रहता है. अध्याए 10 मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि जो कोई द्वार से भेड शाला में प्रवेश नहीं करता, परंतू और किसी ओर से चड़ जाता है, वो चोर और डाकू है, परंतू जो द्वार से भीतर प्रवेश करता है, वो भेडों का चरवाहा है, उसके लिए द्वार पाल द्वार खोल लेता है और भेडें उसका शब्द सुनती हैं और वो अपनी उन भेडों को नाम ले लेकर बुलाता है और बाहर ले जाता है और जब वो अपनी सब भेडों को बाहर निकाल चुकता है तो उनके आगे आगे चलता है और भेडें पीछे पीछे हो लेती हैं क्योंकि वे उसका शब्द पहचानती हैं, परंतु वे पराय के पीछे नहीं जाएंगी, परंतु उससे भागेंगी, क्योंकि वे परायों का शब्द नहीं पहचानती हैं। द्वार मैं हूँ, जितने मुझसे पहले आए, वे सब चोर और डाकू हैं, परंतु भेडों ने उसकी न सुनी। करने को आता है, मैं इसलिए आया, कि वे जीवन पाएं, और बहुत आयत से पाएं, अच्छा चरवाहा मैं हूँ, अच्छा चरवाहा भेडों के लिए अपना प्रान देता है। मजदूर जो न चरवाहा है न भेडों का मालिक है, भेडिये को आते हुए देख, भेडों को छोड़ कर भाग जाता है, और भेडिया उन्हें पकड़ता और तितर बितर कर देता है। वो इसलिए भाग जाता है कि वो मजदूर है और उसको भेडों की चिंता नहीं, अच्छा चरवाहा मैं हूँ, जिस तरह पिता मुझे जानता है, और मैं पिता को जानता हूँ, इसी तरह मैं अपनी भेडों को जानता हूँ, मेरी भेडे मुझे जानती हैं, और मैं भेडों के लिए अपना प्राण देता हूं मेरी और भी भेडे हैं जो इस भेड़ शाला की नहीं है मुझे उनको भी लाना आवश्यक है वे मेरा शब्द सुनेंगी तब एक ही जुन्द और एक ही चरवाहा होगा पिता इसलिए मुझसे प्रेम रखता है कि मैं अपना प्राण देता ह कि उसे फिर ले लूँ कोई उसे मुझसे चीनता नहीं वरन मैं उसे आप ही देता हूँ मुझे उसके देने का भी अधिकार है और उसे फिर लेने का अधिकार है याज्या मेरे पिता से मुझे मिली है इन बातों के कारण यहूदियों में फिर फूट पड़ी उन में से बहुतेरे कहने लगे के उसमें दुष्टात्मा है और वो पागल है उसकी क्यों सुनते हो और उने कहा ये बाते ऐसे मनुश्य की नहीं जिसमें दुष्टात्मा हो क्या दुष्टात्मा अंधों की सारे में टहल रहा था तब यहुदियों ने उसे आघेरा और पूछा तू हमारे मन को कब तक दुविधा में रखेगा यदि तू मसी है तो हमसे साफ कह दे यिश्यू ने उन्हें उत्तर दिया के मैंने तुम से कह दिया और तुम प्रतीती करते ही नहीं जो काम मैं अपने पि कि मेरी भेडों में से नहीं हो मेरी भेडे मेरा शब्द सुनती हैं और मैं उन्हें जानता हूं और वे मेरे पीछे पीछे चलती हैं मैं उन्हें अनंत जीवन देता हूं वे कभी नाश नहोंगी और कोई उन्हें मेरे हाथ से चीन न लेगा मेरा पिता जिसने उन्हें मुझ कुछ को दिया है, सबसे बड़ा है, और कोई उन्हें पिता के हाथ से छीन नहीं सकता, मैं और पिता एक है। यहुदियों ने उसको उत्तर दिया कि भले काम के लिए हम तुझे पथरवा नहीं करते परंतु परमेशर की निंदा के कारण और इसलिए कि तु मनिश होकर अपने आपको परमेशर बनाता है यिशु ने उन्हें उत्तर दिया क्या तुम्हारी विवस्ता में नहीं लिखा है कि मैंने कहा तुम इश्वर हो यदि उसने उन्हें इश्वर कहा जिनके पास परमेशर का वचन पहुचा और पवित्र शास्तर की बात लोब नहीं हो सकती तो जिसे पिता ने पवित्र ठहरा कर जगत में भेजा है तुम उससे कहते हो कि तुम निंदा करता है इसलिए कि मैंने कहा मैं परमेश्वर का पुत्र हूँ यदि मैं अपने पिता का काम नहीं करता तो मेरी प्रतीती न करो परन्तु यदि मैं करता हूँ तो चाहे मेरी प्रतीती न भी करो परन्तु उन कामों की तो प्रतीती करो कि तुम जानो और समझो कि पिता मुझ में है और मैं पिता में हूँ तब उन्होंने फिर उसे पकड़ने का प्रेत रखिया, परंतु वो उनके हाथ से निकल गया, फिर वो यर्दन के पार उस स्थान पर चला गया, जहां युहन्ना पहले बब्दिस्मा दिया करता था, और वही रहा, और बहुतेरे उसके पास आकर कहते थे के युहन्ना ने तो कोई चन्न नहीं दिखाया, प्रंतु जो कुछ युहन्ना ने इसके विशे में कहा था, वो सब सच था, और वहां, बहुतेरों ने उस पर विश्वास किया अध्याए ग्यारे मरियम और उसकी बहन, मर्था के गाउं, बैतनिया का लाजर नाम एक मनुष्य बीमार था, ये वही मरियम थी, जिसने प्रभू पर इत्र डाल कर उसके पाउं को अपने बालों से पूचा था, इसी का भाई, लाजर बीमार था, सो उसकी बहिनों ने उसे कहला भेजा कि हे प्रभू, देख, जिससे तु प्रिती रखता है, वे बीमार है ये सुनकर येशु ने कहा ये बिमारी मृत्यू की नहीं, परंतु परमेश्वर की महिमा के लिए है, कि उसके द्वारा परमेश्वर के पुत्र की महिमा हो और लाजर से ब्रेम रखता था जब उसने सुना कि वो बीमार है तो जिस स्थान पर वो था वहां दो दिन और ठहर गया फिर इसके बाद उसने चेलों से कहा कि आओ हम फिर यहूदिया को चले चेलों ने उससे कहा हे रब्बी अभी तो यहूदि तुझे पत्रवा करना चाहते थे और क्या तु फिर भी मही जाता है यिश्यू ने उत्तर दिया क्या दिन के बारा गंटे नहीं होते यदि कोई दिन को चले तो ठोकर नहीं खाता क्योंकि वो इस जगत का उजाला देखता है परन्तु यदि कोई रात को चले तो ठोकर खाता है क्योंकि उसमें प्रकाश नहीं उसने ये बाते कहीं और इसके बाद उनसे कहने लगा हमारा मित्र लाजर सो गया है परन्तु मैं उसे जगाने जाता हूँ तब चेलो ने उससे कहा हे प्रभू यति वो सो गया है तो बच जाएगा यिशू ने तो उसकी मृत्यू के विशय में कहा था परन्तु वे समझे के उसने नींच से सो जाने की विशय में कहा तब यिशू ने उनसे साफ कह दिया के लाजर मर गया है और मैं तुम्हारे कारण पानन्दित हूँ कि मैं वहाँ न था जिससे तुम विश्वास करो अब आओ हम उसके पास चले तब धोबा ने जो दिदुम उस कहलाता है अपने साथ के चेलों से कहा आओ हम भी उसके साथ मरने को चले येश्यू को आकर ये मालूम हुआ के उसे कबर में रखे चार दिन हो चुके है बैतनिया येश्यू के समीप कोई दो मील की दूरी बर था और बहुत सी येहुदी मर्था और मर्यम के पास उनके भाई के विशह में शान्ती देने के लिए आये थी मर्था येश्यू के आने का समाचार सुनकर उससे भेट करने को गई परंतु मर्यम घर में बैठी रही मर्था ने येश्यू से कहा ए प्रभू यदि तू यहां होता तो मेरा भाई कदा पी न मर्था और अब भी मैं जानती हूं कि जो कुछ तू परमेश्वर से मांगेगा परमेश्वर तुझे देगा येश्यू ने उससे कहा तेरा भाई जी उठेगा मर्था ने उससे कहा मैं जानती हूं कि अंतिन दिन में पुनरुथान के समय वह जी उठेगा येश्यू ने उससे कहा पुनलुथान और जीवन मैं ही हूँ जो कोई मुझे पर विश्वास करता है वो यदि मर भी जाए तो भी जीएगा और जो कोई जीवता है और मुझे पर विश्वास करता है वो अनंत काल तक न मरेगा क्या तू इस बात पर विश्वास करती है उसने उससे कहा हाँ ए प्रभु मैं विश्वास कर चुकी हूँ कि परमेश्वर का पुत्र मसी जो जगत में आने वाला था वे तु ही है यह कहकर वे चली गई और अपनी बेहन मरियम को चुपकी से बुला कर कहा गुरु यही है और तुझे बुलाता है वह सुनते ही तुरंत उठकर उसके पास आई ये शुरू अभी गाओं में नहीं पहुँचा था परंतु उसी स्थान में था जहां मर्था ने उससे भेट की थी तब जो यहुदी उसके साथ घर में थे और उसे शांती दे रहे थे ये देखकर कि मर्यम तुरंत उठकर बाहर गई है और ये समझकर कि वो कबर पर रोने को जाती है उसके पीछे हो ली जब मर्यम वहाँ पहुँची जहां ये शू था तो उसे देखते ही उसके पावों पर गिर कर गहा ए प्रभू यदि तू यहाँ होता तो मेरा भाई ना मरता जब ये शू ने उसको और उन यहूदियों को जो उसके साथ आये थे रोते हुए देखा तो आत्मा में बहुत ही उदास हुआ और घबरा कर कहा तुमने उसे कहां रखा है उन्होंने उससे कहा ए प्रभू चल कर देख ले येशू के आशू पहने लगे तब यहूदी कहने लगे देखो वो उससे कैसे प्रीती रखता था परन्तु उन में से कितनों ने कहा क्या ये जिसने अंधे की आँखें खोली ये भी न कर सका कि ये मनुश्य न मरता येशू मन में फिर बहुत ही उदास होकर कबर पर आया वो एक गुफा थी और एक पत्थर उस पर धरा था येशू ने कहा पत्थर को उठाओ उस मरे हुए की बहन मरता उससे कहनी लगी हे प्रभू उसमें से अब तू दुर्गंद आती है क्योंकि उसे मरे चार दिन हो गए येशू ने उससे कहा क्या मैंने तुझ से न कहा था कि येदि तू इस्वास करेगी तो परमेश्वर की महिमा को देखेगी तब उन्होंने उस पत्थर को हटाया फिर येशू ने आखें उठा कर कहा हे पिता मैं तेरा धन्यवाद करता हूँ कि तूने मेरी सुन ली है और मैं जानता था कि तू सदा मेरी सुनता है परन्तू जो भीड आसपास खड़ी है उनके कारण मैंने ये कहा जिससे की वे विश्वास करें कि तूने मुझे भेजा है ये कहकर उसने बड़े शक्त से पुकारा हे लाजर निकला जो मर कया था वो कफन से हाथ पाउं बंधे हुए निकलाया और उसका बू अंगोचे से रिप्टा हुआ था इश्यू ने उनसे कहा उसे खोल कर जाने दो तब जो येहुदी मर्यम के पास आये थे और उसका ये काम देखा था उन में से बहुतों ने उस पर विश्वास किया परंतु उन में से कितनों ने फरीसियों के पास जाकर येश्यू के कामों का समाचार दिया इस पर महायाजकों और फरीसियों ने मुख्य सभा के लोगों के इकठा करके कहा हम करते क्या है ये मनुष्य तो बहुत चिन दिखाता है यदि हम उसे यूँ ही छोड़ते तो सब उस पर विश्वास ले आएंगे और रोमी आकर अमारी जगा और जाती दोनों पर अतिकार कर लेंगे तब उनमें से काईफा नाम एक विक्ती ने जो उस वर्ष का महायाजक था उनसे कहा तुम कुछ नहीं जानते और ना ये सोचते हो के तुम्हारे लिए ये भला है के हमारे लोगों के लिए एक मनुष्य मरे और ना ये के सारी जाती नाशो ये बात उसने अपनी ओर से ना कही परन्तु उस वर्ष का महायाजक होकर धविश्यवानी की के येशू उस जाती के लिए मरेगा और न के वल इस जाती के लिए वरन इसलिए भी कि परमेश्यर की तितर वितर संथानों को एक कर दे सो उसी दिन से वे उसके मार डालने की समती करने लगे इसलिए येश्यू उस समय से येहूदियों में प्रगट होकर ना भिरा परन्तु वहां से जंगल के निगट के देश में इफ्राहीम नाम एग नगर को चला गया और अपने चेलों के साथ वही रहने लगा और येहूदियों का फसह निगट था और बहुतेरे लोग फसह से पहले दिहात से यरुशलिम को गए कि अपने आप को शुद करें सो वे इशू को ढूंडने और मंदिर में खड़े होकर आपस में कहने लगे तुम क्या समझते हो क्या वो पर्ब में नहीं आएगा और महायाज को और फरिसियों ने भी आग्या दे रखी थी कि यदी कोई ये जाने कि इशू कहां है तो बताए कि उसे पकड़ लें अध्याए बारह फिर ये शू फसे से छे दिन पहले बैतनिया में आया जहां लाजर था जिसे ये शू ने मरे हो में से जिलाया था वहां उन्होंने उसके लिए भोजन तयार किया और मर्था सेवा कर रही थी और लाजर उनमें से एक था जो उसके साथ भोजन करने के लिए बैठे थे तब मर्यम ने जटा मासी का आद सेर बहुमोल इत्र लेकर ये शू के पाउं पर डाला और अपने बालों से उसके पाउं पोँचे और इत्र की सुगंद से घर सुगंदित हो गया परंतु उसके चेलों में से यहूदा इसक्रियोती नाम का एक चेला जो उसे पगड़वाने पर था कहने लगा ये इत्र तीन सौ दिनार में बेच कर कंगालों को क्यों ना दिया गया? उसने ये बात इसलिए ना कही कि उसे कंगालों की चिंता थी परंतु इसलिए कि वो चोर था और उसके पास उनकी थैली रहती थी और उसमें जो कुछ डाला जाता था वो निकाल लेता था ये शो ने कहा उसे मेरे गाड़े जाने के दिन के लिए रहने दे क्योंकि कंगाल तो तुम्हारे साथ सदा रहती है परंतु मैं तुम्हारे साथ सदा न रहूंगा यहूदियों में से साधारण लोग जान गए कि वो वहाँ है और वे ना केवर येशू के कारण आये परंतु इसलिए भी कि लाजर को देखें जिसे उसने मरे हूँ में से जिलाया था तब महायाज को ने लाजर को भी मार डालने की समथी की क्योंकि उसके कारण बहुत से यहूदि चले गए और येशू पर विश्वास किया दूसरे दिन बहुत से लोगों ने जो पर्व में आये थे ये सुनकर कि ये येशू यरूशलेम में आता है खजूर की डालिया लिए और उससे भेट करने को लिखे और फुकारने लगे की होशाना हल्ले इस्राइल का राजा जो प्रभू के नाम से आता है जब येशू को एक कधे का बच्चा मिला तो उस पर बैठा जैसा लिखा है के हे सियोन की बेटी मत डर देख तेरा राजा कधे के बच्चे पर चाहा हुआ चला आता है उसके चेले ये बातें पहले ना समझे थे परन्तु जब येशू की महिमा प्रगट हुई तो उनको स्मरणाया की ये बातें उसके विशय में लिखी हुई थी और लोगों ने उससे इस प्रकार का विवहार किया था तब भीड के लोगों ने जो उस समय उसके साथ थे ये गवाई दी के उसने लाजर को कबर में से बुला कर मरे हुव में से जिलाया था इसी कारण लोग उससे भेट करने को आये थे क्योंकि उन्होंने सुना था कि उसने ये आश्चर ये कर्ब दिखाया है तब फरीसियों ने आपस में कहा था सोचो तो सही कि तुम से कुछ नहीं बन पड़ता देखो संसार उसके पीछे हो चला है जो लोग उस पर्व में भजन करने आये थे उनमें से गई यूना नी थे उन्होंने गलील के बैच सैदा के रहने वाले फिलिप उसके पास आकर उससे बिनिती की कि शिरिमान हम येशु से भेट करना चाहते हैं फिलिप उसने आकर अंद्रियास से कहा तब अंद्रियास और फिलिप उसने येशु से कहा इस पर येशु ने उनसे कहा वो समय आ गया है कि मनुष्य के पुत्र की महिमा हो मैं तुम से सच सच कहता हूं कि जब तक गेहुं का दाना भूमी में पढ़कर मर नहीं जाता वो अकेला रहता है वो अपने प्राण को प्रिय जानता है वो उसे खो देता है और जो इस जगत में अपने प्राण को अप्रिय जानता है वो अनन्त जीवन के लिए उसकी रक्षा करेगा यदि कोई मेरी सेवा करे तो मेरे पीछे हो ले और जहां मैं हूं वहाँ मेरा सेवक भी होगा यदि कोई मेरी सेवा करे तो पिता उसका आदर करेगा अब मेरा जी व्याकुल हो रहा है इसलिए अब मैं क्या करूँ हे पिता मुझे इस घड़ी से बचा परन्तु मैं इसी कारण इस घड़ी को पहुँचा हूँ हे पिता अपने नाम की महिमा कर तब ये आकाश्वानी हुई की मैंने उसकी महिमा की है और फिर भी करूँगा तब जो लोग खड़े हुए सुन रहे थे उन्होंने कहा के बादल कर जा और ने कहा कोई स्वर्गतूत उससे बोला इस पर येशू ने कहा ये शब्द मेरे लिए नहीं परंतू तुम्हारे लिए आया है अब इस जगत का न्याय होता है अब इस जगत का सरदार निकाल दिया जाएगा और मैं यदी प्रिथ्वी पर से उचे पर चड़ाया जाऊंगा तो सब को अपने पास खींचूंगा ऐसा कहकर उसने ये प्रगट कर दिया कि वो कैसी मृत्यू से मरेगा इस पर लोगों ने उससे कहा कि हमने अव्यवस्था की ये बात सुनी है कि मसीह सरवधा रहेगा फिर तू क्यों कहता है कि मनुश्य के पुत्र को उचे पर चड़ाया जाना अवश्यक है तुम्हारे साथ है तब तक चले चलो ऐसा न हो कि अंधकार तुम्हें आगेरे जो अंधकार में चलता है वो नहीं जानता कि किधर जाता है जब तक जोती तुम्हारे साथ है जोती पर विश्वास करो कि तुम जोती के संतान हो ये बातें कहकर येशु चला गया और उनसे छिपा रहा और उसने उनके सामने इतने चिन दिखाए तो भी उन्होंने उस पर विश्वास ना किया कि ये शाया भविश्य दुप्ता का वचन पूरा गूँ जो उसने कहा के हे प्रभु हमारे समाचार की किसने प्रतीती की है और प्रभु का भुजबल किस पर प्रगट हुआ इस कारण वे विश्वास ना कर सके क्योंकि ये शाया ने फिर कहा के उसने उनकी आँखें अंधी और उनका मन कठोर किया है कहीं ऐसा ना हो कि वे आँखों से देखें और मन से समझें और फिरें और मैं उन्हें चंगा करूँ यशाया ने ये बातें इसलिए कहीं कि उसने उसकी महिमा देखी और उसने उसके विशे में बातें की तो भी सरदारों में से भी बहुतों ने उस पर विश्वास किया परन्तु फरीसियों के कारण वे प्रकट में नहीं मानते थे ऐसा ना हो के आराधनालाय में से निकाले जाएं क्योंकि मनुष्यों की प्रशंसा उनको परमेश्वर से अधिक प्रय लगती थी येशु ने पुकार कर कहा जो मुझे पर विश्वास करता है और जो मुझे देखता है वो मेरे भेजने वाले को देखता है मैं जगत में जोती होकर आया ताकि जो कोई मुझे पर विश्वास करे वो अंदकार में न रहे यदि कोई मेरी बाते सुनकर न माने तो मैं उसे दोशी नहीं ठहराता क्योंकि मैं जगत को दोशी ठहराने के लिए नहीं परंतु जगत का उधार करने के लिए आया हूँ जो मुझे तुछ जानता है और मेरी बातें ग्रहन नहीं करता है उसको दोशी ठहराने वाला तो एक है अर्थात जो वचन मैंने कहा है वही पिछले दिन में उसे दोशी ठहराएगा क्योंकि मैंने अपनी ओर से बाते नहीं की परन्तु पिता ने मुझे भेजा है उसी ने मुझे आज्या दी है कि क्या क्या कहूं और क्या क्या बोलूं और मैं जानता हूँ कि उसकी आज्या अनंत जीवन है इसलिए मैं जो बोलता हूँ वो जैसा पिता ने मुझसे कहा है वैसा ही बोलता हूँ अध्याय तेरे फसह के पर्व से पहले जब येश्यू ने जान लिया कि मेरी वो घड़िया पहुची है कि जगत छोड़ कर पिता के पास जाओं तो अपने लोगों से जो जगत में थे जैसा प्रेम वो रखता था अन्त तक वैसा ही प्रेम रखता रहा और जब शैतान शमौन के पुत्र यहूदा इसकरियोती के मन में ये डाल चुगा था कि उसे पकड़वाए तो भोजन के समय येश्यू ने ये जान कर के पिता ने सब कुछ मेरे हाथ में कर दिया है और मैं परमेश्वर के पास से आया हूँ और परमेश्वर के पास जाता हूँ भोजन पर से उठकर अपने कपड़े उतार दी और अंगोचा लेकर अपनी कमर बांधी तब परतन में पानी भरकर चेलों के पाउं धोने और जिस अंगोचे से उसकी कमर बंधी थी उसी से पोचने लगा जब वो शमौन पत्रस के पास आया तब उसने उससे कहा ए प्रभु क्या तू मेरे पाउं दोता है यिश्वर ने उसको उत्तर दिया कि जो मैं करता हूँ तू अब नहीं जानता परन तू इसके बाद समझेगा पत्रस्ट ने उससे कहा तू मेरे पाउं कभी न धोने पाएगा यही सुनकर यिश्युने उससे कहा यदि मैं तुझे ना धों तो मेरे साथ तेरा कुछ भी साजा नहीं शमाउन पत्रस ने उससे कहा ये प्रभु तू मेरे पाउं ही नहीं वरन हाथ और सिर भी धो दे येश्यू ने उससे कहा जो नहा चुका है उसे पाउं के सिवा और कुछ धोने का प्रयोजन नही परन्तु वो बिलकुल शुद्ध है और तुम शुद्ध हो परन्तु सब के सब नहीं वे तो अपने पकड़वाने वाले को जानता था इसलिए उसने कहा तुम सब के सब शुद्ध नहीं जब वे उनके पाउं धो चुका और अपने कपड़े पहन कर फिर बैठ गया तो उनसे कहने लगा क्या तुम समझे की मैंने तुम्हारे साथ क्या किया तुम मुझे गुरु और प्रभु कहते हो और भला कहते हो क्योंकि मैं वही हूँ यदि मैंने प्रभु और गुरु होकर तुम्हारे पाउं धोए तो तुम्हें भी एक दूसरे के पाउं धोना चाहिए क्योंकि मैंने तुम्हें नमूना दिखा दिया है कि जैसा मैंने तुम्हारे साथ किया है तुम भी वैसा ही किया करो मैं तुमसे सच-सच कहता हूं दास अपने स्वामी से बड़ा नहीं और न भेजा हुआ अपने भेजने वाले से तुम तो ये बातें जानते हो और यदि उन पर चलो तो धन्य हो मैं तुम सब के विशय में नहीं कहता जिन्हें मैंने चुन लिया है उन्हें मैं जानता हूं परन्तु ये इसलिए है कि पवित्र शास्त्र का ये वचन पूरा हो कि जो मेरी रोटी खाता है उसने मुझ पर लात उठाई अब मैं उसके होने से पहले तुम्हें जताए देता हूं कि जब हो जाए तो तुम विश्वास करो कि मैं वही हूं मैं तुम से सच सच कहता हूं कि जो मेरे भेजे हुए को ग्रहन करता है वो मुझे ग्रहन करता है और जो मुझे ग्रहन करता है वो मेरे भेजने वाले को ग्रहन करता है ये बातें कहकर ये शुवात्मा में प्याकुर हुआ और ये गवाही दे कि मैं तुम से सच सच कहता हूँ कि तुम में से एक मुझे पकड़वाएगा चेली ये संदे करते हुए कि वै किसकी विशे में कहता है एक दूसरे की ओर देखने लगे उसके चेलों में से एक जिससे यिशु प्रेम रखता था येशु की च्छाती की ओर चुका हुआ बैठा था तब शमान पत्रस ने उसकी ओर सैन करके पूछा के बता तो वो किसके विशे में कहता है तब उसने उसी तरह येशु की च्छाती की ओर चुक कर पूछा हे प्रभू वो कौन है येशु ने उत्तर दिया जिसे मैं ये रोटी का टुकडा दुबो कर दूँगा वही है और उसने टुकडा दुबो कर शमौन के पुत्र यहुदा इसकरियोती को दिया और टुकडा लेते ही शैतान उसमें समागे तब येशु ने उससे कहा जो तू करता है तुरंद कर परंतु बैठने वालों में से किसी ने जाना कि उसने ये बात उससे किसलिए कही यहुदा के पास थैली रहती थी इसलिए किसी ने समझा कि येशु उससे कहता है कि जो कुछ हमें बर्ब के लिए चाहिए वो मोल ले या ये कि कंगालों को कुछ दे तब वो टुकड़ा लेकर तुरंत बाहर चला गया और रात्री का समय था जब वो बाहर चला गया तो यिश्यू ने कहा अब मनुष्य के पुत्र की महिमा हुई और परमेश्वर की महिमा उसमें हुई और परमेश्वर भी अपने में उसकी महिमा करेगा वरन तुरंत करेगा हे बालको मैं और थोड़ी देर तुम्हारे पास हूँ फिर तुम मुझे धूंडोगे और जैसा मैंने यहूदियों से कहा कि जहां मैं जाता हूँ वहां तुम नहीं आ सकते वैसा ही मैं अब तुमसे भी कहता हूँ मैं तुम्हें एक नई आज्या देता हूँ कि एक दूसरे से प्रेम रखो जैसा मैंने तुमसे प्रेम रखा है वैसा ही तुम भी एक दूसरे से प्रेम रखो यदि आपस में प्रेम रखोगे तो इसी से सब जानेंगे शमौन पत्रस ने उससे कहा, हे प्रभू, तु कहा जाता है, यिशु ने उत्तर दिया कि, जहां मैं जाता हूँ, वहां तू, अब मेरे पीछे आ नहीं सकता, परन्तु इसके बाद मेरे पीछे आयेगा, पत्रस ने उससे कहा, हे प्रभू, अभी मैं तेरे पीछे क्यों नहीं आ सकता, मैं तो तेरे लिए अपना प्राण दूगा, यिशु ने उत्तर दिया, क्या तू मेरे लिए प्राण देगा, मैं तुझ से सच-सच कहता हूँ, कि जब तक तू तीन बार मेरा इनकार न कर लेग मुर्ग बांग न देगा, अध्याए चाओदा, तुम्हारा मन व्याकुल न हो, तुम परमेश्वर पर विश्वास रखते हो, मुझ पर भी विश्वास रखो, मेरे पिता के घर में बहुत से रहने के स्थान हैं, यदि न होते, तो मैं तुम से कह देता, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए जगह तयार करने जाता हूं, और यदि मैं जाकर तुम्हारे लिए जगह तयार करूं, तो फिर आकर तुम्हें अपने यहां ले जाऊंगा, कि जहां मैं रहूं, वहां तुम भी रहो, और जहां मैं जाता हूं, तुम वहां का मार्ग जानते ह थोमा ने उससे कहा हे प्रभु हम नहीं जानते कि तु कहा जाता है तो मार्ग कैसे जाने यिश्यू ने उससे कहा मार्ग और सच्चाई और जीवन मैं ही हूँ बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुंच सकता जिदि तुमने मुझे जाना होता तो मेरे पिता को भी जानते और अब उसे जानते हो और उसे देखा भी है फिलिपुस ने उससे कहा हे प्रभु, पिता को हमें दिखा दे यही हमारे लिए बहुत है हे फिलिपुस, मैं इतने दिन से तुम्हारे साथ हूँ और क्या तू मुझे नहीं जानता तू क्यों कहता है कि पिता को हमें दिखा क्या तू प्रतीती नहीं करता कि मैं पिता में हूँ और पिता मुझ में है? ये बातें जो मैं तुमसे कहता हूँ, अपनी ओर से नहीं कहता, परन्तु पिता मुझ में रहकर अपने काम करता है, मेरी ही प्रदी दिकरो, कि मैं पिता में हूँ, और पिता मुझ में है, नहीं तो कामों ही के कारण, मेरी प्रदी दिकरो, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, कि जो मुझ पर विश्वास रखता है, ये काम जो मैं करता हूँ, वो भी करेगा, वरन इनसे भी बड़े काम करेगा, क्योंकि मैं पिता के पास जाता हूँ और जो कुछ तुम मेरे नाम से मांगोगे, वही मैं करूँगा, कि पुत्र के द्वारा पिता की महिमा हो, यदि तुम मुझ से मेरे नाम से कुछ मांगोगे, तो मैं उसे करूँगा, यदि तुम मुझ से प्रेम रखते हो, तो मेरी आज्याओं को मानोगे, और मैं पिता से ब भायक देगा कि वो सरवदा तुम्हारे साथ रहे अर्थात सत्ते का आत्मा जिसे संसार ग्रहन नहीं कर सकता क्योंकि वो न उसे देखता है और न उसे जानता है तुम उसे जानते हो क्योंकि वो तुम्हारे साथ रहता है और वो तुम्हें होगा मैं तुम्हें अनाथ न छोड़ूंगा मैं तुम्हारे पास आता हूँ और थोड़ी देर रह गई है कि फिर संसार मुझे न देखेगा परन्तु तुम मुझे देखोगे इसलिए कि मैं जीवित हूँ तुम भी जीवित रहोगे उस दिन तुम जानोगे कि मैं अपने पिता में हूँ और तुम मुझे में और मैं तुम में जिसके पास मेरी आग्या है और वो उन्हें मानता है वही मुझे से प्रेम रखता है और जो मुझे से प्रेम रखता है उससे मेरा पिता प्रेम रखेगा और मैं उससे प्रेम रखोंगा और अपने आपको उस पर प्रकट करूँगा उस यहुद्धा ने जो इस करियोतिन था उससे कहा हेh प्रभु क्या हुआ कि तु अपने आपको हम प्रकट किया चाता है और संसार पर नहीं यिश्यू ने उसको उत्तर दिया यदि कोई मुझसे प्रेम रखे तो वो मेरे वचन को मानेगा और मेरा पिता उससे प्रेम रखेगा और हम उसके पास आएंगे और उसके साथ रहेंगे जो मुझसे प्रेम नहीं रखता वो मेरे वचन नहीं मानता और जो वचन तुम सुनते हो, वो मेरा नहीं, वरन पिता का है, जिसने मुझे भेजा, ये बाते मैंने तुम्हारे साथ रहते हुए, तुमसे कहीं, परंतु सहायक, अर्थात पवित्र आत्मा, जिसे पिता मेरे नाम से भेजेगा, वो तुम्हें सब बातें सिखाएगा, और जो कुछ मैंने तुमसे कहा है, वो सब तुम्हें समरण कराएगा, मैं तुम्हें शांती दिये जाता हूँ, अपनी शांती तुम्हें देता हूँ, जैसे संसार देता है, मैं तुम्हें नहीं देता, तुम्हारा मन न घबराए और न डरे, तुमने सुना, कि मैंने तुमस क्या कहा मैं जाता हूं और तुम्हारे पास फिर आता हूं यदि तुम मुझसे प्रेम रखते तो इस बात से आनंदित होते कि मैं पिता के पास जाता हूं क्योंकि पिता मुझसे बड़ा है और मैंने अब इसके होने से पहले तुम से कह दिया है कि जब वो हो जाए तो तुम प्रतीति करो मैं अब से तुम्हारे साथ और बहुत बातें न करूंगा क्योंकि इस संसार का सरदार आता है और मुझ में उसका कुछ नहीं परन्तु ये इसलिए होता है कि संसार जाने कि मैं पिता से प्रेम रखता हूं और जिस तरहां पिता ने मुझे आग्या दी मैं वैसे ही करता हूं उठो यहां से चलें अध्याए पंदरा सच्ची दाखलता मैं हूं और मेरा पिता किसान है जो डाली मुझ में है और नहीं फलती उसे वो काट डालता है और जो फलती है उसे वो छाटता है ताकि और फले तुम तो उस वचन के कारण जो मैंने तुम से कहा है शुद्ध हो तुम मुझ में बने रहो और मैं तुम में जैसे डाली यदी दाखलता में बनी न रहे तो अपने आप से नहीं फल सकती वैसे ही तुम भी यदी मुझ में बने न रहो तो नहीं फल सकते मैं दाखलता हूँ तुम डालियां हो जो मुझ में बना रहता है और मैं उसमें वो बहुत फल फलता है क्योंकि मुझ से अलग होकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते यदी कोई मुझ में बना न रहे तो वो डाली की नाई फेंक दिया जाता और सूख जाता है और लोग उन्हें बटोर कर आग में छोंक देते हैं और वे जल जाती हैं यदी तुम मुझ में बने रहो और मेरी बातें तुम में बनी रहें तो जो चाहो मांगो और वो तुम्हारे लिए हो जाएगा मेरे पिता की महमा इसी से होती है कि तुम बहुत सा फल खाओ तब ही तुम मेरे चेले ठहरोगे जैसा पिता ने मुझ से प्रेम रखा वैसा ही मैंने तुम से प्रेम रखा, मेरे प्रेम में बने रहो यदि तुम मेरी आज्याओं को मानोगे, तो मेरे प्रेम में बने रहोगे जैसा की मैंने अपने पिता की आज्याओं को माना है और उसके प्रेम में बना रहता हूँ मैंने ये बातें तुम से इसलिए कही हैं कि मेरा आनन्द तुम में बना रहे और तुम्हारा आनन्द पूरा हो जाए मेरी आग्या ये है कि जैसा मैंने प्रेम रखा वैसा ही तुम भी एक दूसरे से प्रेम रखो इससे बड़ा प्रेम किसी का नहीं कि कोई अपने मित्रों के लिए अपना प्राण दे जो कुछ मैं तुम्हें आग्या देता हूँ यदि उसे करो तो तुम मेरे मित्र हो अब से मैं तुम्हें दास न कहूंगा क्योंकि दास नहीं जानता कि उसका स्वामी क्या करता है परंतु मैंने तुम्हें मित्र कहा है क्योंकि मैंने जो बातें अपने पिता से सुनी वे सब तुम्हें बता दी तुमने मुझे नहीं चुना है परंतु मैंने तुम्हें ठहराया ताकि तुम जाकर फल लाओ और तुम्हारा फल बना रहे कि तुम मेरे नाम से जो कुछ पता से मांगो वो तुम्हें दे इन बातों की आग्या मैं तुम्हें इसलिए देता हूं कि तुम एक दूसरे से प्रेम रखो यदि संसार तुम से बैर रखता है तो तुम जानते हो कि उसने तुम से पहले मुझसे भी बैर रखा यदि तुम संसार के होते तो संसार अपनों से प्रीति रखता परन्तो इस कारण कि तुम संसार के नहीं वरन मैंने तुम्हे संसार में से चुन लिया है इसलिए संसार तुमसे बैर रखता है जो बात मैंने तुमसे कही थी कि दास अपने स्वामी से बड़ा नहीं होता उसको याद रखो यदि उन्होंने मुझे सताया तो तुम्हें भी सताएंगे यदि उन्होंने मेरी बात मानी तो तुम्हारी भी मानेंगे परन्तु ये सब कुछ वे मेरे नाम के कारण तुम्हारे साथ करेंगे क्योंकि वे मेरे भेजने वाले को नहीं जानते यदि मैं ना आता और उनसे बातें न करता तो वे पापी न ठहर दे परन्तु अब उन्हें उनके पाप के लिए कोई बहाना नहीं है जो मुझसे बैर रखता है वो मेरे पिता से भी बैर रखता है यदि मैं उन्हें वे काम न करता जो और किसी ने नहीं किये तो वे पापी नहीं ठहरते परन्तु अब तो उन्होंने मुझे और मेरे पिता दोनों को देखा और दोनों से बैर किया और वो इसलिए हुआ जो उनकी व्यवस्था में लिखा है कि उन्होंने मुझसे व्यर्थ बैर किया परन्तु जब वो सहायक आएगा जिसे मैं तुम्हारे पास पिता की ओर से भेजूँगा अर्थात सत्य का आत्मा जो पिता की ओर से निकलता है तो वो मेरी गवाही देगा और तुम भी गवाह हो क्योंकि तुम आरंब से मेरे साथ रहे हो अध्याए सोला ये बातें मैंने तुमसे इसलिए कहीं कि तुम ठोकर न खाओ वे तुम्हे आराधनालें में से निकाल देंगे वरन वो समय आता है कि जो कोई तुम्हे मार डालेगा वो समझेगा कि मैं परमेश्वर की सेवा करता हूं और ये वे इसलिए करेंगे कि उन्होंने पिता को जाना है और न मुझे जानते हैं परन्तु ये बातें मैंने इसलिए तुमसे कही कि जब उनका समय आए तो तुम्हें स्मरण आ जाए कि मैंने तुमसे पहले ही कह दिया था और मैंने आरंब में तुमसे ये बातें इसलिए नहीं कही क्योंकि मैं तुम्हारे साथ था अब मैं अपने भेजने वाले के पास जाता हूँ और तुम में से कोई मुझसे नहीं पूछता कि तु कहां जाता है परन्तु मैंने जो ये बातें तुमसे कही है इसलिए तुहारा मन शोक से भर गया तो भी मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मेरा जाना तुम्हारे लिए अच्छा है क्योंकि यदि मैं न जाओं तो वो सहायक तुम्हारे पास न आएगा परन्तु यदि मैं जाओंगा तो उसे तुम्हारे पास भेज दूँगा और वो आकर संसार को पाप और धर्मिक्ता और न्याय के विशय में निरुत्तर करेगा पाप के विशय में इसलिए कि वे मुझ पर विश्वास नहीं करते और धर्मिक्ता के विशय में इसलिए कि मैं पिता के पास जाता हूँ और तुम मुझे फिर न देखोगे न्याय के विशय में इसलिए कि संसार का सरदार दोशी ठहराया गया है मुझे तुम से और भी बहुत सी बातें कहनी है परण्तु अभी तुम उन्हें सह नहीं सकते परण्तु जब वो अर्थात सत्य का आत्मा आएगा तो तुमें सब सत्य का मार्ग बताएगा क्योंकि वो अपनी ओर से न कहेगा परन्तु जो कुछ सुनेगा वही कहेगा और आने वाली बातें तुहें बताएगा वो मेरी महमा करेगा क्योंकि वो मेरी बातों में से लेकर तुहें बताएगा जो कुछ पिता का है वो सब मेरा है इसलिए मैंने कहा कि वो मेरी बातों में से लेकर तुम्हें बताएगा थोड़ी देर में तुम मुझे न देखोगे और फिर थोड़ी देर में मुझे देखोगे तब उसके कितने चेलू ने आपस में कहा ये क्या है जो वो हमसे कहता है कि थोड़ी देर में तुम मुझे न देखोगे और फिर थोड़ी देर में मुझे देखोगे और ये इसलिए कि मैं पिता के पास जाता हूँ तब उन्होंने कहा ये थोड़ी देर जो वो कहता है क्या बात है हम नहीं जानते कि क्या कहता है येश्यों ने ये जानकर, कि वे मुझसे पूछना चाहते हैं, उनसे कहा, क्या तुम आपस में मेरी इस बात के विशय में पूछताच करते हो, कि थोड़ी देर में तुम मुझे न देखोगे, और फिर थोड़ी देर में मुझे देखोगे, मैं तुम से सच-सच कहता हूँ, क परन्तु संसार आनंद करेगा, तुम्हें शोक होगा, परन्तु तुम्हारा शोक आनंद बन जाएगा, जब स्त्री जनने लगती है, तो उसको शोक होता है, क्योंकि उसकी दुख की घड़ी आप पहुँची, परन्तु जब वो बालक जनम चुकी, तो इस आनंद से, कि जगत में एक मनुष्य उत्पन हुआ, उस संकट को फिर स्मरण नहीं कर ली, और तुम्हें भी अब तो शोक है, परन्तु मैं तुमसे फिर मिलूँगा, और तुम्हारे मन में आनंद होगा, और तुम्हारा आनंद कोई तुमसे चीन न लेगा, उस दिन तुम मुझसे कुछ न पूछोगे, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, यदि पिता से कुछ मांगोगे, तो वो मेरे नाम से तुम्हें देगा, अब तक तुमने मेरे नाम से कुछ नहीं मांगा, मांगो तो पाओगी, कि तुम्हारा आनंद पूरा हो जाए, मैंने ये बातें तुमसे दृष्टानतों में कही है, परंतु वो समय आता है, कि मैं तुमसे दृष्टानतों में और फिर नहीं कहूंगा, परंतु खोल कर तुम्हें पिता के विशय में बताऊंगा, उस दिन तुम मेरे नाम से मांगोगे, और मैं तुमसे ये नहीं कहता, कि तुम्हारे ल इसलिए कि तुमने मुझसे प्रीती रख्ती है, और ये भी प्रतीत की है, कि मैं पिता की ओर से निकल आया, मैं पिता से निकल कर जगत में आया हूँ, फिर जगत को छोड़ कर पिता के पास जाता हूँ, उसके चेलों ने कहा, देख अब तो तु खोल कर कहता है, और कोई द्र प्रयोजन नहीं, कि कोई तुझ से पूछे, इस से हम प्रतीती करते हैं, कि तु परमेश्वर से निकला है, ये सुन, ये शुने उनसे कहा, क्या तुम अब प्रतीती करते हो, देखो, वो घड़ी आती है, बरन आपहुंची है, कि तुम सब तितर बितर होकर, अपना अपना मार्ग लोगे, और मुझे अकेला छोड़ दोगे, तु भी मैं अकेला नहीं, क्योंकि पिता मेरे साथ है, मैंने ये बातें तुम से इसलिए कहीं है, कि तुम्हें मुझ में शांती मिले, संसार में तुम्हें खलेश होता है, परन तु धाडस बांदो, मैंने संसार को जीत अध्याए सत्रा, यिशु ने ये बातें कहीं, और अपनी आखें आकाश योर उठा कर कहा, हे पिता, वो घड़ी आ पहुची, अपने पुत्र की महिमा कर, कि पुत्र भी तेरी महिमा करे, क्योंकि तुने उसको सब प्राणियों पर अधिकार दिया, कि जिन्हें तुने उस को दिया है, उन सब को वो अनन्त जीवन दे, और अनन्त जीवन ये है, कि वे तुझ अधुक्त सच्चे परमेश्वर को, और इशु मसीः को, जिसे तुने भेजा है, जाने, जो काम तुने मुझे करने को दिया था, उसे पूरा करके, मैंने पृत्वी पर तेरी महिमा की है और अब ये फिता, तु अपने साथ मेरी महिमा, उस महिमा से कर, जो जगत के होने से पहले मेरी ते साथ थी, मैंने तेरा नाम उन मनुष्यों पर प्रकट किया, जिने तुने जगत में से मुझे दिया, वे तेरे थे और तूने उन्हें मुझे दिया और उन्होंने तेरे वचन को मान लिया है अब वे जान गए हैं कि जो कुछ तूने मुझे दिया है सब तेरी ओर से है क्योंकि जो बातें तूने मुझे पहुचा दी मैंने उन्हें उनको पहुचा दी और उन्होंने उनको ग्रहन किया है और सच सच जान लिया है कि मैं तेरी ओर से निकला हूँ और प्रतीती कर ली है कि तू ही ने मुझे भेजा मैं उनके लिए बिनती करता हूँ संसार के लिए बिनती नहीं करता हूँ परंतु उन्हीं के लिए जिन्हें तुने मुझे दिया है क्योंकि वे तेरे हैं और जो कुछ मेरा है वो सब तेरा है और जो तेरा है वो मेरा है और इनसे मेरी महिमा प्रगट हुई है मैं आगे को जगत में न रहूँगा परंटु ये जगत में रहेंगे और मैं तेरे पास आता हूँ यह पवित्र पिता अपने उस नाम से जो तू ने मुझे दिया है उनकी रक्षा कर कि वे हमारी नाई एक हो जब मैं उनके साथ था तो मैंने तेरे उस नाम से जो तू ने मुझे दिया है उनकी रक्षा की मैंने उनकी चौक्सी की और विनाश के पुत्र को छोड़ उनमें से कोई नाश न हुआ इसलिए कि पवित्र शास्त्र की बात पूरी हो परन तू अब मैं तेरे पास आता हूँ और ये बातें जगत में कहता हूँ कि वे मेरा अनन्द अपने में पूरा पाएं मैंने तेरा वचन उन्हें पहुचा दिया है और संसार ने उनसे बहर किया क्योंकि जैसा मैं संसार का नहीं वैसे ही वे भी संसार के नहीं मैं ये बिनती नहीं करता कि तू उन्हें जगत से उठा ले परन तू ये कि तू उन्हें उस तुष्ट से बचाए रख जैसे मैं संसार का नहीं वैसे ही वे भी संसार के नहीं सत्य के द्वारा उन्हें पवित्र कर तेरा वचन सत्य है जैसे तू ने जगत में मुझे भेजा वैसे ही मैंने भी उन्हें जगत में भेजा और उनके लिए मैं अपने आपको पवित्र करता कि वे भी सत्य के द्वारा पवित्र किये जाए मैं इनहीं के लिए विनती नहीं करता परन्तु उनके लिए भी जो इनके वचन के द्वारा मुझ पर विश्वास करेंगे कि वे सब एक हूँ जैसा तू हे पिता मुझ में है और मैं तुझ में हूँ वैसे ही वे भी हम में हूँ इसलिए कि जगत प्रतीती करे कि तू ही ने मुझे भेजा है और वो महिमा जो तू ने मुझे दी मैंने उन्हें दी है कि वे वैसे ही एक हों जैसे कि हम एक हैं मैं उनमें और तू मुझ में कि वे सिद्ध होकर एक हो जाएं और जगत जाने की तू ही ने मुझे भेजा और जैसा तू ने मुझे से प्रेम रखा वैसा ही उनसे प्रेम रखा हे पिता मैं चाहता हूँ कि जिन्हें तू ने मुझे दिया है जहां मैं हूँ वहां वे भी मेरे साथ हों कि वे मेरी उस महिमा को देखें जो तू ने मुझे दी है क्योंकि तू ने जगत की उत्पत्ती से पहले मुझ से प्रेम रखा हे धार्मिक पिता, संसार ने मुझे नहीं जाना, परंतु मैंने तुझे जाना, और इन्होंने भी जाना, कि तू ही ने मुझे भेजा है, और मैंने तेरा नाम उनको बताया, और बताता रहूंगा, कि जो प्रेम तुझको मुझसे था, वो उनमें रहे, और मैं उनमें रहूं अध्याए अठारा यिशु ये बाते कहकर अपने चेलों के साथ किद्रोन के नाले के पार गया वहाँ एक बारी थी जिसमें वै और उसके चेले गए और उसका पकड़वाने वाला यहुदा भी वो जगे जानता था क्योंकि यिशु अपने चेलों के साथ वहाँ जाया करता था तब यहुदा पल्टन को और महायाज को और फरिस्यों की और से प्यादों को लेकर दीब को और मशालों और हतियारों को लिए हुए वहाँ आया तब यिशु उन सब बातों को जो उस पर आने वाली थी जान कर निकला और उनसे कहने लगा किसे ढूंते हो उन्होंने उसको उतर दिया यिशु नासरी को यिशु ने उनसे कहा मैं ही हूँ उसका पकड़वाने वाला यहुदा भी उनके साथ खड़ा था उससे ये कहते ही कि मैं हूँ वे हटकर भूमी पर गिर पड़े तब उसने फिर उनसे पूछा तुम किसको ढूंते हो वे बोले यिशु नासरी को यिशु ने उतर दिया मैं तो तुमसे कह चुका हूँ यदि मुझे ढूंते हो तो इन्हें जाने दो ये इसलिए हुआ कि ये वचन पूरा हुआ जो उसने कहा था कि जिन्हें तुने मुझे दिया उन में से मैंने एक को भी नखोया शमौन पत्रस्थे दलवार जो उसके पास थी खीची और महायाज़त के दास पर चला कर उसका दहीना कान उडा थी उस दास का नाम मल्कुस था तब ये शिउ ने पत्रस से कहा अपनी दलवार काठी में रख जो कटोरा पिता ने मुझे दिया क्या मैं उसे नपियों तब सिपाहियों और उनके सूबेदा और यहूदियों के प्यादों ने ये शिउ को पकड़ कर बात लिए और पहले उसे धन्ना के पास ले गए क्योंकि वो उस वर्ष के महायाजक काईफा का ससुर था ये वही काईफा था जिसने यहूदियों को सला दी थी कि हमारे लोगों के लिए एक पुरुश का मरना अच्छा है शमाउन पत्रस और एक और चेला भी ये शिउ के पीछे हो लिए ये चेला महायाजक का जाना पहचाना था और ये शिउ के साथ महायाजक के आंगन में गया परंतु पत्रस बाहर द्वार पर खड़ा रहा तब वो दूसरा चेला जो महायाजग का जाना पहचाना था बाहर निकला और द्वार पालिन से कहकर पत्रस को भीतर ले आया उस दासी ने जो द्वार पालिन थी पत्रस से कहा क्या तो भी इस मनुशी के चेलों में से है उसने कहा मैं नहीं हूँ दास और प्यादे चाड़े के कारण कोईले धदका कर खड़े ताब रहे थे और पत्रस भी उनके साथ खड़ा ताब रहा था तब महायाजग ने यिशु से उनके चेलों की विशय में और उसके उपदेश के विशय में पूछा यिशु ने उसको उत्तर दिया के मैंने जगत से खोल कर माते की मैंने सभा और आराद नालेओं में जब सब यवूदी इकठे हुआ करते हैं सदा उपदेश किया और गुप्त में कुछ भी नहीं कहा तुम उझसे क्यों पूछता है सुनने वालों से पूछ कि मैंने उनसे क्या कहा देख वे जानते हैं कि मैंने क्या कहा जब उसने ये कहा तो प्यादों में से एक ने जो पास खड़ा था यिशु को थपड मार कर कहा क्या तू महायाजक को इस प्रकार उत्तर देता है यिशु ने उसे उत्तर दिया यदि मैंने बुरा कहा तो उस बुराई पर कवाही दे परन्तु यदि भला कहा तो मुझे क्यों मारता है हन्ना ने उसे बदेर हुए काईफा महायाजक के पास भीज दिया शमौन पत्रस खड़ा हुआ ताब रहा था तब उन्होंने उससे कहा क्या तू भी उसके चलो में से है उसने इंकार करके कहा मैं नहीं हूँ महायाजक के दासू में से एक जो उसके कुटुम में से था जिसका कार पत्रस ने कार डाला था बोला क्या मैंने तुझे उसके साथ बारी में न देखा था पत्रस फिर इंकार कर गया और तुरंट मुर्ग ने बांग दी और वे यिश्यू को काईफा के पास से किले को ले गई और भूर का समय था परन्तु वे आप किले के भीतर न गए ताकि अशुध न परन्तु वसेखा से तब पेला तुस उनके पास बाहर निकलाया और कहा तुम ही इस मनिश्य पर किस बाद की दालिश करते हो उन्होंने उसको उत्तर दिया यदि वो को कर्मी ना होता तो हम उसे तेरे हाद न सौपते पेला तुस ने उनसे कहा तुम ही इस से ले जाकर अपनी व्यवस्था के अनुसार उसका न्याय करो यहूदियों ने उनसे कहा हमें अधिकार नहीं कि किसी का प्राण ले ये इसलिए हुआ कि यिशु की वो बात पूरी हो जो उसने ये पता देते हुए कही थी कि उसका मरना कैसा होगा तब पेला तुस फिर किले के भीतर गया और ये शु को बुला कर उससे पूछा क्या तु यहूदियों का राजा है ये शु ने उत्तर दिया क्या तु ये बात अपनी ओर से कहता है या औरों ने मेरे विशय में तुझ से कही पेला तुस ने उत्तर दिया क्या मैं यहूदि हूँ तेरे ही जाती और महायाजकों ने तुझे मेरे हाँ सौपा है तुने क्या किया है ये शु ने उत्तर दिया मेरा राज इस जगत का नहीं यदि मेरा राज इस जगत का होता तो मेरे सेवक लड़ते कि मैं यहूदियों के हाथ सौपा न जाता परन्तु अब मेरा राज यहां का नहीं पेला तुसने उनसे कहा तो क्या तु राजा है येशु ने उत्तर दिया तु कहता है क्योंकि मैं राजा हूँ मैंने इसलिए जण लिया और इसलिए जगत में आया हूँ कि सत्य पर गवाही दूँ जो कोई सत्य का है वो मेरा शब्द सुनता है पेला तुसने उससे कहा सत्य क्या है और ये कहकर वो फिर यहुदियों के पास निकल गया और उनसे कहा मैं तो उसमें कुछ दोश नहीं पाता पर भारी ये रीती है कि हसे में तुम्हारे ये यहुदियों के राजा को छोड़ दू तब उन्होंने फिर चिला कर कहा इसे नहीं परन्तु हमारे लिए बरब्बा को छोड़ दे और बरब्बा दाकू था अध्याए उन्नेस इस पर पेला तुस ने येशु को लेकर पोड़े लगवाए और सिपाहियों ने काटों का मुकुट गूच कर उसके सिर पर रखा और उसे बैजी वस्त्र पहराए और उसके पास आ आ कर कहने लगे ये यहूदियों के ठाजा रणाम और उसे थपड़ भी मारे तब पिला तुस ने फिर बाहर निकल कर लोगों से कहा देखो मैं उसे तुम्हारे पास फिर बाहर लाता हूँ कि तुम जानो कि मैं कुछ भी दोश नहीं पाता तब येशु कांटों का मुकुट और बैजनी वस्तर पहने हुए बाहर निकला और पिला तुस ने उनसे कहा देखो ये पुरुश जब महायाजकों और प्यादों ने उसे देखा तो चिला कर कहा के उसे क्रूस पर चढ़ा क्रूस पर पिला तुस ने उनसे कहा तुम्ही उसे लेकर दूस पंचराओ क्योंकि मैं उसमें दोस्त ही पाता यहुदियों ने उसको उत्तर दिया कि हमारी भी व्यवस्था है और उस व्यवस्था के नुसार वो मारे जाने के योके है क्योंकि उसने अपने आप को परमेश्वर का पुत्र बनाया जब पेला तुसने ये बात सुनी तु और भी डर गया और फिर किले के भीतर गया और येशु से कहा तु कहा का है परन्तु येशु ने उसे कुछ भी उत्तर ला दिया पेला तुसने उससे कहा मुझसे क्यों नहीं बोलता क्या तु नहीं जानता कि तुझे जोड देने का अधिकार मुझे है और तुझे क्रूस पर चड़ाने का भी मुझे अधिकार है। येश्व ने उत्तर दिया कि यदी तुझे ऊपर से न दिया जाता, तो तेरा मुझे पर कुछ अधिकार न होता। इसलिए जिसने मुझे तेरे हाथ पकड़वाया है उसका पाप अधिक है इससे पीला तुसने उसे छोड़ देना चाहा परंतु यहुदियों ने चिल्ला चिल्ला कर कहा यदि तो इसको छोड़ देगा तो तेरी भक्ति कैसर की और नहीं जो कोई अपने आपको राजा बनाता है वो कैसर का सामना करता है ये बातें सुनकर पेलातुस येशु को बाहर लाया और उस जगए एक चबूत्रा था जो इबरानी में गपत्ता कहलाता है और न्याय आसन पर बैठा ये फसह के तयारी का दिन था और छटे घंटे के लगभग था तब उसने यहुदियों से कहा देखो यही है तुम्हारा राजा परनतु वे चिलाए कि लेजा उसे कुरूस पर चढ़ा पेलात उसने उनसे कहा क्या मैं तुम्हारे राजा को कुरूस पर चढ़ाऊँ महायाजकों ने उत्तर दिया कि कैसर को छोग हमारा और कोई राजा नहीं तब उसने उसे उनके हाथों सौप दिया कि वो गुरूस पर चड़ाया जाए तब वे यिशु को ले गए और वो अपना गुरूस उठाए हुए उस स्थान तक पहर गया जो खोपड़ी का स्थान कहलाता है और इब्रानी में गुलगुता वहाँ उन्होंने उसे और उसके साथ और दो मनुश्यों को गुरूस पर चड़ाया एक कोधर और बीच में यिशु को और पेला तुसने एक दोश पत्र लिखकर गुरूस पर लगा दिया और उसमें ये लिखा हुआ था ईसु नसरी यहूदियों का राजा ये दोश पत्र बहुत यहूदियों ने पड़ा क्योंकि वो उस थान जहां पर ये शुरूस पर चड़ाया गया था नगर के पास था और पत्र इब्रानी और लतीनी और युनानी में लिखा हुआ था यहूदियों को राजा मतलिक परणतु ये कि उसने कहा मैं यहूदियों का राजा हूँ भेला दुस ने उत्तर दिया कि मैंने जो लिख दिया वो लिख दिया जब सिपाही येशु को पुरूस पर चड़ा चुके तो उसके कपड़े लेकर चार भाग की हर सिपाही के लिए एक भाग और कुर्ता भी लिया परंतु कुर्ता बीन सिवान उपर से नीचे तक बुना हुआ था इसलिए उन्होंने आपस में कहा हम इसको ना भाड़ें परंतु इस पर चिट्थी डालें कि वो खिसका होगा ये इसलिए हुआ कि पवित्र शास्त्र की बात पूरी होके उन्होंने मेरे कपड़े आपस में बाट लिये और मेरे वस्थ्र पर चिट्थी डाली सो, सिपाहियों ने ऐसा ही किया, परंतु यिशु के ग्रूस के पास उसकी माता और उसकी माता की बहें मर्यम, ख्लोस पास की पत्नी और मर्यम मगद लेनी करें, यिशु ने अपनी माता और उस चेहले को जिससे वो प्रेम रखता था, पास खड़े देखकर अपनी माता से कहा ये नारी देख ये तेरा फुत्र है तब उसने चेले से कहा ये तेरी माता है और उसी समय से वो चेला उसे अपने घर ले गए इसके बाद इशु ने ये जान कर कि अब सब कुछ हो चुका इसलिए कि पवित्र शास्त्र की बात पूरी हो कहा मैं प्यासा हूँ वहाँ एक सिर्के से भरा हुआ बर्तन धरा था सो उन्होंने सिर्के में भिगोई हुए स्पंज को चुफे पर रख कर उसके मुझ से लगाया जब इशु ने वो सिर्का लिया तो कहा पूरा हुआ और सिर्च चुका कर प्राक त्याग दिये और इसलिए कि वो तैयारी का दिन था यहूदियोंने पहला तुस से बिंती की कि उनकी टांगे तोड़ दी जाए और वे उतारे जाए ताकि सब्द के दिन वे गुरूसों पर ना रहें क्योंकि वो सब्द का दिन बड़ा दिन था सो सिबाहियोंने आगर पहले की टांगे तोड़ी तब दूसरे की भी जो उसके साथ गुरूसों पर चड़ाए गए थी परतु जब इशू के बास आगर देखा कि वो मर चुका है तो उसकी टांगे ना तोड़ी परतु सिबाहियों में से एक ने परचे से उसका पंजर बेधा और उसमें से दुरंत लोहू और पाने निकला जिसने ये देखा उसी ने गवाई दी कि उसकी गवाई सच्ची है और वो जानता है कि सच कहता है कि तुम भी विश्वास करो ये बाते इसलिए हुई कि पवित्र शास्त्र की ये बात पूरी होके उसकी कोई हटी तोड़ी ना जाएगी फिर एक और स्थान पर ये लिखा है कि जिसे उन्होंने बेधा है उस पर दृष्टी करेंगे इन बातों के बाद अर्मतिया के युसुफ ने जो ये शु का चेला था परन्तु यहुदियों के डर से इस बात को छिपाए रखता था पेला तुस से बिंती की कि मैं ये शु की लोत ले जाऊं और पेला तुस ने उसकी बिंती सुनी और वो आकर उसकी लोथ ले गया निकुदे मुस्भी जो पहले यिशु के बास रात को गया था पचास सेर के लगभग मिला हुआ कंधरस और एलवा ले आया तक उन्होंने यिशु की लोथ को लिया और यहुदियों के गाडने की रिती के अनुसार उसे सुगंद द्रवे के साथ कफन में लपेटा उस स्थान पर जहां यिशु क्रोस पर चड़ाया गया था एक बारी थी और उस बारी में एक नई कबर थी जिसमें कभी कोई न रखा गया था सो यहुदियों की तैयारी के दिन के कारण उन्होंने यिशु को उसी में रखा क्योंकि वो कबर निकट थी अध्याए 20 सब्ता के पहले दिन मरियम मगदलीनी भूर को अंधेरा रहते ही कबर पर आया और पत्थर को कबर से हटावा देखा तब वो दोड़े और शमान पत्रस और उस दूसरे चेले के पास जिससे यिशु प्रेम रखता था आकर कहा वे प्रभु को कबर में से निकाल ले गए हैं और हम नहीं जानती कि उसे कहा रख दिया है तब पत्रस और वो दूसरा चेला निकल कर कबर की ओर चले और दोनों साथ साथ दोड़ रहे थे परन्तु दूसरा चेला पत्रस से आगे बढ़कर कबर पहले पहुँचा और जुक कर कपड़े पड़े देखे तो भी वो भीतर ना गया तब शमान पत्रस उसके पीछे पीछे पहुँचा और कबर के भीतर गया और कपड़े पड़े देखे और वो अंगोचा जो उसके सिर से बधा हुआ था कपड़ों के साथ पड़ा हुआ नहीं परंतो अलग एक जगेल लपीटा हुआ देखा तब दूसरा चेला भी जो कबर पर पहले पहुँचा था पीतर गया और देखकर विश्वास किया वे तो अब तक पवित्र शास्त्र की वो बात ना समझते थे के उसे मरे हुए मैंसे जीटना होगा तब ये चेले अपने घर लाट गए परंतो मरियम रोती हुई कबर के पास ही बाहर खड़ी रही और रोते रोते कबर की ओर जुखकर दो स्वर्ग दूतों को उच्छल कपड़े पहने हुए जहां येशू की लोत पड़ी थी एक को सिराने और दूसरे को पैताने बैठे देखा उन्होंने उससे कहा हेनारी तू क्यों लोती है उसने उनसे कहा वे मेरे प्रभू को डाले गए और मैं नहीं जानती कि उसे उसे कहा रखा है ये कहकर वो पीछे भी और येशू को खड़े देखा और ना पैचाना कि ये येशू है येशू ने उससे कहा हेनारी तू क्यों लोती है किसको ढूंडती है उसने माली समझकर उससे कहा हे माराज यदि तूने उससे उठा लिया है तू बस से कह कि उसे कहा रखा है और मैं उसे ले जाओंगे येशु ने उससे कहा मरियम उसने पीछे भेकर उससे इब्रानी में कहा रबो नहीं अरतार थे गुरू येशु ने उससे कहा मुझे मत चू क्योंकि मैं अब तक पिता के पास उपर नहीं गया परंतु मेरे भाईयों के पास जाकर उनसे कह दे कि मैं अपने पिता और तुम्हारे पिता और अपने परमेश्वर और तुम्हारे परमेश्वर के पास उपर जाता हूँ मरियम मगर लेनी ने जाकर चेलू को बताया कि मैंने प्रभू को देखा और उसने मुझसे ये बाते कही उसी दिन जो सप्ता का पहला दिन था संध्या के समय जब वहां के द्वार जहां चेली थे यहूद्यों के डर के मारे बंथ थे तब येशु आया और बीच में खड़ा होकर उनसे कहा तुम्हे शान्ती मिले और ये कहकर उसने अपना हाथ और अपना बंजर उनको दिखाए तब चेले प्रभु को देख कर आरंधित हुए येशु ने फिर उनसे कहा तुम्हे शान्ती मिले जैसे पिता ने मुझे भेजा है वैसे ही मैं भी तुम्हे भेजता हूँ ये कहकर उसने उन पर भूगा और उनसे कहा पवित्र आत्मा लो जिनके पाप तुम क्षमा करो वे उनके लिए क्षमा किये गए है जिनके तुम रखो, वे रखे गए है परंतो बारहों में से एक वित्ती अर्थार्थ ठोमा जो दिधुमुस कहलाता है जब यिशु आया तो उनके साथ ना था जब और चेली उससे कहने लगे के हमने प्रभु को देखा है तब उसने उनसे कहा जब तक मैं उसके हातों में कीलो के छेद ना देख लूँ और कीलो के छेदों में अपनी उंगली ना डालूं और उसके पंजर में अपना हाथ न डालू तब तक मैं प्रतिती नहीं करूँगा आठ दिन के बाद उसके चेले फिर घर के भीतर थे धोमा उनके साथ था और द्वार बंद थे तब यिशू ने आकर और बीच में खड़ा होकर कहा तुम्हें शान्ती मिले तब उसने धोमा से कहा अपनी उंगली यहां लाकर मेरे हाथों को देख और अपना हाथ लाकर मेरे बंजर में डाल और अविश्वासी नहीं परन्तु विश्वासी हो ये सुन धोमा ने उत्तर दिया ए प्रभू, ए मेरे परमेश्वर येशू ने उससे कहा तूने तो मुझे देखकर विश्वास किया है धन्य वे हैं जिन्होंने बिना देखे विश्वास किया येशू ने और भी बहुत चिन जेलों के सामने दिखाए जो इस पुस्तक में लिखे नहीं है परन्तु ये इसलिए लिखे गए है कि तुम विश्वास करो कि येशू ही परमिश्वर का पुत्र मसी है और विश्वास करके उसके नाम से जीवन पाओ अध्याए 21 इन बातों के बाद येशू ने अपने आपको तिविरियास जील के किनारे चेलों पर प्रकट किया और इस रीती से प्रकट किया शमौन पत्रस और थोमा जो दिदुमस कहलाता है और गलील के काना नगर का नतन एल और जब्दी के पुत्र और उसके चेलों में से दो और जन इकठे थे शमौन पत्रस ने उनसे कहा मैं मचली पकड़ने जाता हूँ उन्होंने उससे कहा हम भी तेरे साथ चलते हैं सोवे निकल कर नाव पर चड़े परंतो उस रात कुछ ना पकड़ा भोर होते ही यिशू किनारे पर खड़ा हुआ तो भी चेलों ने ना पहचाना कि ये यिशू है तब यिशू ने उनसे कहा हे बालको क्या तुमारे पास कुछ खाने को है उन्होंने उत्तर दिया कि नहीं उसने उनसे कहा नाव की दहिनी और जाल डालो तो पाओगे तब उन्होंने जाल डाल और अग मचलियों की बहुतायत के कारण उसे खीज ना सके इसलिए उस चेले ने जिससे यिशू प्रेम रखता था पत्रस से कहा वो तो प्रभू है शमान पत्रस ने ये सुनकर के प्रभू है कमर में अंग रखा कस लिया क्योंकि वो नंगा था और जील में कूद पड़ा परंतु और चेले डोंगी पर मचलियों से भरा हुआ जाल खीचते हुए आए क्योंकि वे किनारे से अधिक दूर नहीं कोई दो सो हाथ पर थे जब किनारी पर उत्रे तो उन्होंने कोईले की आग और उस पर मचली रखी हुई और रोटी दिखी येशू ने उनसे कहा जो मचलियां तुमने अभी पकड़ी है उनमें से कुछ लाओ शमाउन पत्रस ने डोंगी पर चड़कर एक सो तिरपन बड़ी मचलियों से भरा हुआ जाल किनारे पर खीचा और इतनी मचलियां होने से भी जाल ना भटा येशू ने उससे कहा कि आओ भुजन करो और चेलों में से किसी को हियाव ना हुआ कि उससे पूछे कि तू कौन है क्योंकि वे जानते थे कि हो ना हो ये प्रभू ही है येशू आया और रोटी लेकर उन्हें दी और वैसी ही मचली भी ये तीसरी बार है कि येशू ने मरे हूँ में से जी उठने के बाद चेलों को दर्शन दिये भुजन करने के बाद येशू ने शमोन पत्रस से कहा हे शमोन युहन्ना के पुत्र क्या तू इनसे बढ़कर मुझसे प्रेम रखता है उसने उससे कहा हाँ प्रभू तू तू जानता है कि मैं तुझसे प्रेती रखता हूँ उसने उससे कहा मेरे मेमनों को चरा उसने फिर दूसरी बार उससे कहा ये शमोन युहन्ना के पुत्र क्या तू मुझसे प्रेम रखता है उसने उससे कहा हाँ प्रभू तु जानता है कि मैं तुससे प्रीती रखता हूँ उसने उससे कहा मेरी भेडों की रखवाली कर उसने तीसरी बार उससे कहा हे शमोन युहन्ना के पुत्र क्या तु मुझसे प्रीती रखता है पत्रस उदास हुआ कि उसने उसे तीसरी बार ऐसा कहा कि क्या तू मुझसे प्रीती रखता है और उससे कहा हे प्रभू तू तो सब कुछ जानता है तू ये जानता है कि मैं तूसे प्रीती रखता हूँ येश्यो ने उससे कहा मेरी भेडों को चरा मैं तुझसे सच सच कहता हूँ जब तू जवान था तो अपनी कमर बांध कर जहां चाहता था, वहां फिरता था, परन्तु जब तू बूड़ा होगा, तो अपने हाथ लंबे करेगा, और दूसरा तेरी कमर बांध कर जहां तू न चाहेगा, वहां तुझे ले जाएगा उसने उन बातों से पता दिया कि पत्रस कैसी मृत्यू से परमेश्वर की महिमा करेगा ये कहकर उससे कहा मेरे पीछे हो ले पत्रस ने फिर कर उस चेले को पीछे आते देखा जिससे यिशु प्रेम रखता था और जिसने भोजन के समय उसकी चाती की ओर जुक का पूछा था हे प्रभू तेरा पकड़ने वाला कौन है उसे देखकर पत्रस ने यिशु से कहा हे प्रभू इसका क्या हालोगा यिशु ने उससे कहा यदि मैं चाहूं कि वो मेरे आने तक ठहरा रहे तो तुझे क्या तु मेरे पीछे हो ले इसलिए भाईयों में ये बात प्थैल गई कि वो चेला ना मरेगा तो भी इशु ने उससे ये नहीं कहा कि ये ना मरेगा परंतु ये कि यदि मैं चाहूं कि ये मेरे आने तक ठहरा रहे तो उससे क्या वही चेला है जो इन बातों की गवाही देता है और जिसने इन बातों को लिखा है और हम जानते हैं कि उसकी गवाही सच्ची है और भी बहुत से काम है जो ये शु ने किये यदि वे एक एक करके लिखे जाते तो मैं समझता हूं कि पुस्त के जो लिखी जाती वे जगत में भी ना समाती कर दो दो को टो का जरी हो कागी है जर जुकाली है झाली है भी बता खातीmont बितीस झाल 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 झाल